मुझे देख पा रहे हैं? ज़रा मुझे जल्दी से बता दीजिए ताकि मैं बाकी स्टूडेंट्स को भी मैसेज ड्रॉप कर सकूं, उन्हें बता सकूं कि भैया जल्दी जल्दी आ जाओ, सेशन हो चुका है स्टार्ट। जल्दी से मुझे बता दीजिए कि आप मुझे सुन पा रहे हैं। कॉन्सेप्ट रिवीजन आज हम स्टार्ट कर रहे हैं। जल्दी बताइए मुझे, ऑडियो वीडियो ठीक है? ज़रा वीडियो को लाइक करते रहिए। साउंड क्लियर? कुछ बच्चों ने मुझे बताया कि जी साउंड तो क्लियर है, साउंड में कोई पंगा नहीं है। आ जाइए ज़रा जल्दी जल्दी से, और आज के सेशन को लाइक भी कर दीजिए। क्या आप चाहते हैं कि मैं हंड्रेड परसेंट कॉन्सेप्ट रिव्यू करवाऊं फास्ट स्पीड में? बढ़ जाएगी बेटा स्क्रीन, कोई ऐसी बात नहीं है, घर की खेती है। लाइक रेशियो क्यों नहीं है हंड्रेड परसेंट? मुझे तो अभी तक भी नहीं समझ आ रहा कि लाइक रेशियो हंड्रेड परसेंट क्यों नहीं है। सिटी का नाम बता दीजिए, कौन कौन सी सिटी से हमारे दोस्त हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। कुछ बच्चों के मैं नाम लूँगा जब तक चैट बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं भागती है। स्टूडेंट्स के नाम हैं जिया, लोकेंद्र, सम्राट, अर्पिता, पूजिता, समृद्धि, अंशु, सक्षम, डांसिंग क्वीन, प्रियांश ठाकुर, आयुष, प्रियांशी, सक्षम, काव्या, राजदीप सिंह सहनी, राजवंश, हैप्पी सिंह, सोनाली रानी, सम्राट, कृपेश, क्या बात है, क्या बात है, स्वराज, पायल, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। बच्चों ने अपनी अपनी सिटी का नाम लिख दिया है। पूरे भारत से अलग अलग सिटीज़ से बच्चे हमारे साथ जुड़ चुके हैं। आज का सेशन बहुत दमदार होने वाला है। मैं आशा करता हूं कि आप अच्छे से पढ़ेंगे, बढ़िया तरीके से पढ़ेंगे, ठीक है ना। ज़्यादा इधर उधर की बातचीत नहीं करते। लाइक रेशियो को ज़रा हंड्रेड परसेंट कर दो, डोंट बी अ मुफ्ती। ज़रा जल्दी से सब बच्चे लाइक कर दीजिए। जैसे ही हंड्रेड परसेंट लाइक रेशियो हो जाती है मैं पढ़ाना स्टार्ट कर दूंगा, क्योंकि मैं बहुत आज ताकत के साथ पढ़ाना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि हम बहुत सारी बातें अलग अलग लेवल की पढ़ें। आइए ज़रा जल्दी जल्दी से वीडियो को कर दीजिए लाइक, शर्म को कर दो बाय बाय, वीडियो को कर दो लाइक लाइक, है ना।
ठीक है, मैं अपना स्क्रीन थोड़ा सा बढ़ाऊँ। ठीक है, लो बढ़ गए हम। लो जी सर जी बड़े हो गए अब, है ना। वीडियो का लाइक रेशियो हंड्रेड परसेंट क्यों नहीं हो रहा है? ज़्यादा मुफ्ती बैठे हैं क्या आज हमारे पास? हद ही हो गई यार। चलिए कोई नहीं, आ जाएंगे बच्चे सभी। चलिए बहुत ही बढ़िया। आइए जी, इन्वेस्टमेंट डिसीजन की क्विक रिवीजन पढ़नी स्टार्ट करेंगे, है ना। मैं बीच में चैट थोड़ी देर नहीं देखूंगा, आप मुझे चैट पे रिस्पॉन्ड करते रहेंगे मेरे सवालों के, मैं देखता रहूँगा, लेकिन आपके क्वेश्चन नहीं पढ़ूंगा मैं, ठीक है ना। मैं पहले कॉन्सेप्ट रिवाइज कराऊंगा, मैं आपको पहले बता दूं अब हम कैसे पढ़ रहे हैं, ज़रा ध्यान से देखना। अब हम होलसम रिवीजन करेंगे, पहले कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे, फिर मॉड्यूल के क्वेश्चन पढ़ेंगे, फिर एमसीक्यू पढ़ेंगे, तीनों चीज़ें पढ़ेंगे एक चैप्टर की, फिर नेक्स्ट चैप्टर पे मूव करेंगे, ठीक है। ठीक है, आई होप आप सबको समझ आ गया है, ठीक है ना। Everybody is clear with the concept today. आइए, हाँ, अगर आपने क्लासेस ली हैं, क्लासेस पढ़ ली हैं, तो आप रिवीजन में ज़रूर बैठ जाइए, आपका भला होगा, मेरे हिसाब से काफ़ी भला होगा। आइए, अब ज़्यादा इधर उधर की बात नहीं करेंगे, अब पढ़ेंगे। मैं एंड में आप लोगों के पर्सनल डाउट्स भी ले लूँगा, आपसे बात भी कर लूँगा, स्टडी प्लानिंग भी कर दूँगा। पहले एक घंटा मुझे पढ़ाने दो, ठीक है, वन आवर पढ़ाने दो। अभी अभी सेवन थर्टी सिक्स हो रहे हैं, एट थर्टी सिक्स तक मुझे पढ़ाने दो, ठीक है, पक्का, पक्की बात है। उसके बाद रुक जाओगे ना बात करने के लिए, जिसने भी बात करनी है उसके बाद रुक जाना। मैं ये लेक्चर्स हटा दूंगा, वैसे ज़्यादा समय रखूँगा नहीं यूट्यूब पे। आइए जी, इन्वेस्टमेंट डिसीजन क्या कहता है। देखो बेटा, पहली मेन बात, इन्वेस्टमेंट डिसीजन में बहुत सारे मेथड्स हैं, जिसमें ट्रेडिशनल मेथड्स हैं जिनकी डिस्काउंटिंग नहीं की जाती, और मॉडर्न मेथड्स हैं जिनमें डिस्काउंटिंग की जाती है। पे बैक पीरियड, ए आर आर, ये दोनों मेथड्स हैं जिनमें डिस्काउंटिंग नहीं की जाती। N P V, profitability index, जिसे डिजायरेबिलिटी इंडेक्स भी बोलते हैं, I R R, discounted payback period, modified internal rate of return, N P V index, payback reciprocal, ये सारे वो मेथड हैं जिसमें डिस्काउंटिंग की जाती है, ठीक है जी। आइए पहले हम एक एक करके डिफरेंस पढ़ना स्टार्ट करते हैं। अकाउंटिंग प्रॉफिट में और कैश फ्लो में क्या फ़र्क है बेटा? अकाउंटिंग प्रॉफिट का मतलब होता है कि आप सेल्स में से टैक्स जब माइनस करते हो तो आप रुक जाते हो, यानी आप प्रॉफिट आफ्टर टैक्स पे आके रुक जाते हो। इस प्रॉफिट को बोलते हैं अकाउंटिंग प्रॉफिट। ये प्रॉफिट यूज़ होता है सिर्फ ए आर आर निकालने के लिए, अकाउंटिंग रेट ऑफ रिटर्न निकालने के लिए। सिर्फ एक ही जगह पे पी ए टी यूज़ होता है इस चैप्टर में, बाकी सब जगह कैश फ्लोज को यूज़ किया जाता है। कैश फ्लो का मतलब क्या होता है? कैश फ्लो का मतलब होता है कि सेल में से fixed cost, variable cost, depreciation minus आपने करी, फिर आप टैक्स माइनस करते हो और फिर आप डेप्रीसिएशन को ऐड बैक कर देते हो। यानी हम क्या करते हैं, डेप्रीसिएशन माइनस करते हैं, बाद में डेप्रीसिएशन ऐड बैक कर देते हैं। ऐसा क्यों? ताकि डेप्रीसिएशन का टैक्स बेनिफिट हमें मिल जाए। मैं रिपीट करता हूँ, ताकि डेप्रीसिएशन का टैक्स बेनिफिट हमें मिल जाए, क्योंकि जब डेप्रीसिएशन माइनस होगी तो टैक्स कम हो जाएगा। और लेकिन वापस डेप्रीसिएशन ऐड बैक कर देते हैं ताकि सी एफ ए टी आ जाए। सी एफ ए टी मतलब कैश फ्लो आफ्टर टैक्स आ जाए, हमारे पास कैश फ्लो आफ्टर टैक्स आ जाए। बोलिए मेरी बातें आपको समझ आ गई मैंने क्या कहा? मीत पटेल आए हैं जो कहते हैं कि आपकी वजह से मेरे नवंबर 23 में एफ एम में 92 मार्क्स आए हैं, थैंक यू। क्या बात है मीत, मैं भी बहुत खुश हूँ आपके मार्क्स देख के। 92 मार्क्स बहुत अच्छे मार्क्स हैं, शाबाश। आइए, तो हमारे पास ये डेप्रीसिएशन ऐड बैक करने के बाद सी एफ ए टी आ जाता है। सी एफ ए टी को बोलते हैं कैश फ्लो आफ्टर टैक्स, इसी को कैश फ्लो बोलते हैं, ठीक है। अब देखिए डेप्रीसिएशन को different methods of calculating cash flow. Cash flow calculate करने के दो मेथड हैं। एक मेथड है जब हम डेप्रीसिएशन माइनस करते हैं फिर डेप्रीसिएशन ऐड करते हैं। तो देखो असलियत में क्या हमने डेप्रीसिएशन को खर्चा माना? मैं स्पीड बढ़ा रहा हूँ क्योंकि ये रिवीजन है, ध्यान देना। क्या हमने डेप्रीसिएशन को खर्चा माना? The answer is no. हमने डेप्रीसिएशन को खर्चा नहीं माना क्योंकि हमने डेप्रीसिएशन को माइनस भी किया, फिर हमने डेप्रीसिएशन को ऐड भी किया, तो खर्चा कहाँ माना? खर्चा तो माना ही नहीं। हमने माइनस भी करा फिर बाद में प्लस भी करा, बट उसकी टैक्स बेनिफिट को उठाया। तो एक तरीके से हमने डेप्रीसिएशन का सिर्फ इस्तेमाल किया टैक्स बेनिफिट के लिए, है ना। तो दूसरा मेथड पता है क्या कहता है कि फिर ये ड्रामा करने की ज़रूरत ही क्या है, जब आपको ये बात पता है कि आपने डेप्रीसिएशन को खर्चा मानना ही नहीं, पहले माइनस करोगे फिर ऐड करोगे, जब आप उसे अपना खर्चा ही नहीं मान रहे हो माइनस करके ऐड करने पे, तो आप उसे दिखाओ ही मत, आप उसकी सिर्फ टैक्स सेविंग ही ले लो ना। आपको डेप्रीसिएशन पे टैक्स बचाने हैं, मैं रिपीट करता हूँ, आपको डेप्रीसिएशन पे टैक्स बचाने हैं, तो बस आप एक काम करो, आप प्रॉफिट में से सीधा पूरा टैक्स चार्ज कर लो पहले। देखो यहाँ पे तो टैक्स कम चार्ज हुआ था, कम मत करो, डेप्रीसिएशन माइनस ही मत करो। सेकंड मेथड क्या बोलता है, आप देखो मैं क्यों बता रहा हूँ दोनों मेथड, क्योंकि ना आप जब कभी पढ़ोगे, मॉड्यूल को पढ़ोगे, आर टी पी एम टी पी पढ़ोगे, तो कई बार इस मेथड से सॉल्व किया होता है, कई बार इस मेथड से, फिर आप कंफ्यूज ना हो जाओ, इसलिए मैं ये वाला मेथड भी आपको बता रहा हूँ, ठीक है जी। बोलिए मेरी बातें आपको समझ आई मैंने क्या कहा? मीत मैं बहुत खुश हूँ आपके मार्क्स देखकर कि आपके 76 मार्क्स आए हैं कॉस्टिंग में और 92 मार्क्स आए हैं एफएम में। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बेटा, शाबाश। इसी तरीके से अच्छे से पढ़ाई करिएगा और फाइनल में भी बहुत अच्छा पढ़ाई करिएगा, हमारा नाम रोशन करिएगा, ठीक है जी। आइए, तो देखिए दो बातें हमने पढ़ ली, ये भी। अब इसमें, अब आप मुझसे इसमें ये पूछना चाहते हैं कि फिर करेंगे क्या, जब हमने डेप्रिसिएशन माइनस नहीं करी तो टैक्स ज़्यादा चार्ज हो गया होगा, तो टैक्स सेविंग अलग से निकाल लो। जितनी भी डेप्रीसिएशन थी, जैसे हमारी दो लाख की डेप्रीसिएशन थी तो दो लाख का टैक्स रेट, दो लाख का टैक्स रेट मतलब थर्टी परसेंट, तो दो लाख पे थर्टी परसेंट चार्ज करो तो सिक्सटी थाउजेंड का टैक्स बचेगा। उस टैक्स सेविंग को ऐड कर दो। तो देखो इन दोनों में अंतर क्या है। अगर मैं आपको इन दोनों टेक्नोलॉजीज़ का अंतर बताऊं तो क्या अंतर है, आप ये बोलोगे कि सर एक में डेप्रिसिएशन माइनस और प्लस दोनों करते हैं और बीच में टैक्स कम हो जाता है, एक में हम पूरा टैक्स चार्ज कर देते हैं, बाद में डेप्रीसिएशन इनटू टैक्स रेट करके टैक्स सेविंग ऑन डेप्रीसिएशन को अलग से ऐड कर देते हैं। हम कहते हैं भाई हम डेप्रीसिएशन को खर्चा नहीं मान रहे, डेप्रीसिएशन पे टैक्स सेविंग अलग से ऐड कर दी, बात खत्म। ठीक है जी। अब इंटरेस्ट को माइनस क्यों नहीं करते कैश फ्लो कैलकुलेट करते हुए? आपने देखा जब ये कैश फ्लो वगैरह कैलकुलेट करते हैं तो इंटरेस्ट माइनस नहीं करते। क्यों? क्योंकि इंटरेस्ट इसलिए नहीं माइनस करते क्योंकि जब इसकी डिस्काउंटिंग करते हैं तो हम डब्ल्यू ए सी सी से करते हैं। जब डिस्काउंटिंग करते हैं, इसे प्रेजेंट वैल्यू पे लेके आते हैं तो डब्ल्यू ए सी सी से करते हैं, weighted average cost of capital. और जो डब्ल्यू ए सी सी होता है उसमें इन, उसमें डेट की भी इंटरेस्ट इंक्लूडेड होती है, के डी और के ई भी इंक्लूडेड होती है, तो उसमें तो सारी कॉस्ट आ जाती है। बेटा जब इसे डिस्काउंट किया जाता है जिस रेट से, वो रेट होता है usually W A C C. W A C C कहने का मतलब weighted average cost of capital, क्योंकि हम वहाँ पे weighted average cost of capital ले रहे होते हैं, यानी एक ऐसा रेट ले रहे होते हैं जिसमें ऑलरेडी इंटरेस्ट आ गया है, इसीलिए इंटरेस्ट को ऊपर ट्रीट नहीं करते वरना डबल काउंटिंग हो जाएगी। ठीक है, आइए अब हम पहला मेथड पढ़ते हैं, पे बैक पीरियड। बेटा पे बैक पीरियड का मतलब क्या होता है? पे बैक पीरियड मतलब जो पैसा हमने बिजनेस में लगाया है वो कितने दिन में लौट के वापस आ जाएगा, जो पैसा हमने बिजनेस में लगाया है वो कितने समय में लौट के वापस आ जाएगा। इसके लिए हम क्या करते हैं, देखिए इसके लिए दो तरीके होते हैं। एक तो ये वाला तरीका जो कि टफ क्वेश्चंस में लगता है। पहले आप ये देखो कि आपका शुरू में कितना इन्वेस्टमेंट लग रहा है, फिर आप ये देखो कि आपको हर साल इन्वेस्ट सी एफ ए टी कितनी मिल रही है, और आप उस सी एफ ए टी का क्यूमुलेटिव टेबल बनाओ। क्यूमुलेटिव का मतलब है ऐड करते रहो, हर आने वाले ईयर में जितना कैश आया उसे ऐड करते रहो। जैसे मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ, देखो ये एग्जाम्पल है हमारे सामने, ठीक है। हमने एक प्रोजेक्ट स्टार्ट किया जिसमें हमने इनिशियल इन्वेस्टमेंट करी टेन लाख की, और उस टेन लाख की इन्वेस्टमेंट में हमने पहले साल कमाया फोर लाख, फिर थ्री लाख, फिर टू लाख, फिर फोर लाख, फिर सिक्स लाख, फिर फोर लाख। हमने इतना इतना पैसा कमाया। अब मेरी बातों को ज़रा ध्यान से देखना, ठीक है जी। आ, ठीक है जी, मेरी बातों को ध्यान से समझिए। अगर मैंने दस लाख रुपए लगाए तो दस लाख रुपए लगाकर अगर मैं चार लाख कमाता हूँ तो क्या मेरे पैसे वापस आ गए फर्स्ट ईयर में? नहीं। सेकेंड ईयर में अब तक टोटल सात लाख आ गए। अब देखो फर्स्ट ईयर में वापस आए थे चार लाख, सेकेंड ईयर में वापस आए थ्री लाख, और फोर और थ्री को अगर मैं ऐड कर दूंगा तो टोटल आ जाएगा सेवन। क्या मेरे पैसे वापस आ गए? अभी भी नहीं आए, अभी तक खाली सेवन लाख वापस आए। फिर उसके अगले साल आए टू लाख, क्या अब सेवन प्लस टू होता है नाइन, क्या मेरे पैसे पूरे वापस आ गए? अभी भी नहीं आए। क्यों बेटा? मैंने इन्वेस्ट किए हुए हैं टेन लाख, मेरी इन्वेस्टमेंट कितनी है उस प्रोजेक्ट में? टेन लाख, लेकिन मुझे अभी तक वापस कितने मिले हैं? सिर्फ नाइन लाख। मेरी बातों को ध्यान से समझो, मैंने लगाए हैं टेन लाख, लेकिन मुझे अभी तक तीन साल में कलेक्ट हुए हैं नाइन लाख, तो अभी भी वन लाख और आना पेंडिंग है, वन लाख और आने वाला है, है ना। तो अब मुझे वो वन लाख और चाहिए। तो देखो अगले यानी तीन साल से ज़्यादा समय लगा है, क्योंकि तीन साल तक तो मेरे पैसे वापस नहीं आए, यानी तीन साल से तो ज़्यादा समय लगा है। लेकिन अब अगर आप फोर्थ ईयर देखो तो फोर्थ ईयर में ज़्यादा पैसे आ गए, मुझे रिकवर कितने करने बेटा? पे बैक जो पीरियड है, पीबीपी, पीबीपी मतलब पे बैक पीरियड, ये कहता है कि हमने जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट करी थी वो कितने समय में लौट के वापस आती है। रिपीट करो एक बार, सभी बच्चे ज़रा चैट बॉक्स पे बताओ कि पे बैक पीरियड का मतलब क्या होता है। पे बैक पीरियड का मतलब होता है कि जो हमने इन्वेस्टमेंट की है वो कितने समय में लौट के वापस आ रही है। रिपीट करना, जो इन्वेस्टमेंट हमने करी है वो कितने समय में लौट के वापस आ रही है, उसे कहते हैं पे बैक पीरियड। क्या मेरा पैसा तीन साल में वापस आया है? The answer is no. क्या मेरा पैसा चौथे साल में वापस आया है? हाँ, चौथे साल के बीच में कहीं भी वापस आया है, क्योंकि थर्ड ईयर से ज़्यादा और फोर्थ ईयर से कम लगे हैं, क्योंकि फोर्थ ईयर पूरा लगेगा तब तो हम थर्टीन लाख पे पहुंच जाएंगे, तो हम ज़्यादा पैसे पे पहुंच जाएंगे। बेटा मुझे टेन लाख चाहिए, फोर्थ ईयर खत्म होने में मेरे टोटल पैसे थर्टीन लाख पहुंच जाएंगे, मुझे थर्टीन भी नहीं चाहिए, मुझे नाइन से ज़्यादा चाहिए, लेकिन टेन पे रुकना है मुझे। तो मेरे पास इसके बीच में कहीं ईयर चाहिए। तो देखो मैं क्या करूँगा, मैं इस फॉर्मूला को लगाऊंगा। ये फॉर्मूला मुझे क्या कहता है? ये फॉर्मूला कहता है कंप्लीटेड ईयर्स। अपने दिल से पूछो कितने साल कंप्लीट लग चुके हैं। मैं रिपीट करता हूँ, अपने दिल से पूछो कि कितने साल कंप्लीट लग चुके हैं। तो आप कहोगे सर तीन साल तो कंप्लीट लग चुके हैं और पूरा पैसा नहीं आया, यानी कंप्लीट तीन साल से थोड़ा ऊपर जाना पड़ेगा। तो अब आप ये देखो, आपने इनिशियल इन्वेस्टमेंट कितनी की थी? हमने इनिशियली इन्वेस्ट किए थे टेन लाख, उसके बाद माइनस करो कि अब तक कितने पैसे आ गए हैं, अब तक क्यूमुलेटिव सी एफ ए टी कितना है। तो आप बोलोगे अभी तक का cumulative C F A T nine lakh आया है। तो अगले साल यानी हमने इन दोनों को माइनस करके ये पता लगा लिया कि हमें कितने रुपए और चाहिए, हमें वन लाख रुपीज़ अभी और चाहिए। जब सभी बच्चे मुझे बताते रहिए हमें अभी कितने लाख रुपए और चाहिए। देखो मीनिंग समझो, मेरी बात को समझो, रटना बड़ा आसान है। मैं एक मिनट में फॉर्मूला रटवा के एक क्वेश्चन करा कर आपको ऐसे चमका दूँ और आपको लगे कि बहुत बढ़िया समझ आ गया, लेकिन समझ नहीं आया होगा। इससे पहले समझना ज़रूरी है। समझो हमें अभी एक लाख रुपया और चाहिए और हमें नेक्स्ट ईयर मिल रहे हैं चार लाख। हमें नाइन लाख के बाद भी वन लाख अभी और चाहिए और हमें अगले साल मिल रहे हैं फोर लाख। तो हमने one lakh divided by four lakh किया, इंटू वन किया, इंटू वन ईयर मतलब, तो हमें पता लगा पॉइंट टू फाइव ईयर। तो हमारा आंसर आ गया थ्री पॉइंट टू फाइव ईयर। तो तीन साल पूरे और पच्चीस मतलब point two five, point two five मतलब one fourth of the year. तो हमारा टोटल समय लग जाएगा थ्री पॉइंट टू फाइव ईयर। अब इधर देखिए हमारे तीन, हम ना इस वन ईयर की जगह पे ट्वेल्व मंथ्स भी लिख सकते थे, अगर वन ईयर ना लिखते तो ट्वेल्व मंथ्स भी लिख सकते थे। तो basically one lakh upon four lakh into twelve months, तो इसको सॉल्व करने से थ्री मंथ्स आ जाता, यानी थ्री ईयर थ्री मंथ्स, तो थ्री ईयर थ्री मंथ ऐसे भी लिख सकते हो। तो दोनों आंसर वैलिड है। अगर आप मुझसे पूछो सर कौन सा आंसर वैलिड है, तो मैं कहूँगा बेटा दोनों आंसर वैलिड है, आप दोनों में से कोई भी प्रेजेंट करके आ सकते हो, दोनों में आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे, आपके कोई मार्क्स नहीं काटेगा।
आई होप यहाँ तक की बातें आपको सबको समझ आ गई पे बैक पीरियड की। ये तब की सिचुएशन है पे बैक पीरियड की जब पे बैक पीरियड में हर ईयर सेम कैश फ्लो ना हो। एक आसान तरीका भी है, आसान तरीका तब है जब हर ईयर का कैश फ्लो सेम है, जब हर ईयर का सी एफ ए टी सेम है तो बड़ा आसान है। फिर आप ये देखो आपने कितने पैसे लगाए थे और आपकी हर साल की कितनी सी एफ ए टी आती है। एग्जाम्पल ले लो, आपका हर साल का सी एफ ए टी 2 लाख आता है, यानी आपने लगाए हैं 10 लाख और आपको हर साल मिल रहे हैं 2 लाख। मैं रिपीट करता हूँ, आपने लगाए हैं 10 लाख और आपको हर साल मिल रहे हैं 2 लाख, तो टेन बाई टू यानी 5 ईयर का समय लगेगा, यानी आपको 5 साल का समय लगेगा पूरा पैसा प्राप्त करने के लिए, यानी आपको 5 साल का समय लगेगा पूरा पैसा प्राप्त करने के लिए। ये, ये वाला फॉर्मूला कब यूज़ होता है? क्या ये फॉर्मूला कभी भी यूज़ कर सकते हो? The answer is no. ये फॉर्मूला ऐसे मुंह उठा के हम कभी भी यूज़ नहीं कर सकते। ये फॉर्मूला सिर्फ और सिर्फ उस केस में यूज़ होगा जब हम, हमें पता होगा सी एफ ए टी सेम है हर ईयर, जब सी एफ ए टी सेम है हर ईयर। ठीक है जी, बोलिए मेरी बातें आपको समझ आ गई मैंने क्या कहा? बोलिए मेरी बातें क्लियर हैं? मैं आपको साफ-साफ बता चुका हूँ, जहाँ पे दो पॉसिबिलिटीज़ होती हैं, मैं क्लास के अंदर हमेशा एक ही बात बोलता हूँ, दोनों आंसर प्रेजेंट करके आओ। मैं हमेशा और करके दोनों आंसर प्रेजेंट करता हूँ, और अगर आप समझदार बच्चे हैं, आप ठीक से पढ़ते हैं, तो आप भी दोनों आंसर प्रेजेंट करते होंगे। अगर आप दोनों आंसर नहीं प्रेजेंट करते, जैसे ये 0.25 और 3 मंथ्स वाला, तो वो आपकी अपनी इच्छा है, आप पास होना चाहें ना होना। देखो मैं एक बात बोलूँ, हमें पता है कि सामने वाला बड़ा स्ट्रिक्ट है, तो हमें उसे पूरी तरह सर्व करना चाहिए। मैं एग्जाम्पल लेता हूँ, ठीक है। सोचो आपके घर आपके कोई रिश्तेदार आए हैं जो बड़े ही खूंखार हैं, बहुत खुंदक वाले हैं। उन्होंने कहा बेटा पानी लाओ, तो पता है आपको क्या करना चाहिए? आपको ठंडा और गर्म दोनों पानी ले जाने चाहिए कि अंकल जी जो पीना है पी लो पानी, हम बीच में नहीं पड़ रहे, गुस्सा मत करो। वैसे ही एग्जामिनर को भी ठंडा गर्म दोनों आंसर देकर आओ। अगर उसने क्वेश्चन पूछा आप उसे ठंडा आंसर गर्म आंसर दोनों दे दो। अब समृद्धि इस बात को समझो, अगर आप मेरी बात अभी तक नहीं समझे तो मैं क्या करूं बताओ, मैं क्या करूं, क्योंकि आप मेरी बात सुनना ही नहीं चाह रहे हो बेटा, गंदी बात है ये। ठीक है जी, चलिए आगे देखते हैं। अब हम पढ़ेंगे डिस्काउंटेड पे बैक पीरियड। ये सीधा सिक्स्थ मेथड में पहले पढ़ा रहा हूँ क्योंकि मैंने अभी अभी पे बैक पढ़ाया, अब मैं डिस्काउंटेड पे बैक पीरियड पढ़ाऊंगा। देखो बेटा, डिस्काउंटेड पे बैक पीरियड बिल्कुल वैसा ही है पे बैक पीरियड जैसा, बट इसमें सभी कैश फ्लोज को डिस्काउंट किया जाता है। डिस्काउंट मतलब उनका पीवी निकाल लिया जाता है, प्रेजेंट वैल्यू निकाल लिया जाता है। तो देखो हम क्या करेंगे, जैसे हर साल हमें one first year, second year, third year, fourth year में कुछ कुछ सी एफ ए टी मिल रहे हैं। अभी तक हम क्या कर रहे थे, हम उन सी एफ ए टी को ही ले रहे थे सीधा, हम उन सी एफ ए टी को लिख रहे थे और सी एफ ए टी की क्यूमुलेटिव कैश फ्लो निकाल रहे थे। क्यूमुलेटिव मतलब ऐड कर करके कैश फ्लो निकाल रहे थे, ठीक है, मेरी बात को समझो।
तो अगर हम ईयर वन टू थ्री फोर लिखते हैं और सी एफ ए टी लिखते हैं, फिर हम उनके पी वी फैक्टर से मल्टीप्लाई करते हैं। जो कैश फ्लो था उस कैश फ्लो को पी वी फैक्टर से इंटू कर देते हैं। मैंने एग्जांपल ले लिया टेन परसेंट का, क्वेश्चन में दिया होगा डिस्काउंटिंग रेट, क्वेश्चन में डिस्काउंटिंग रेट दिया होगा, तो आप सी एफ ए टी को डिस्काउंटिंग रेट से इंटू करिए, पी वी निकालिए। अब इस पी वी का क्यूमुलेटिव पी वी निकालिए। क्या कहा मैंने? अब आप क्यूमुलेट पीवी का क्यूमुलेटिव पीवी निकालो। रिपीट करो, रिपीट करो, रिपीट करो, ये तो गाना बन गया भाई कि पीवी का आपने जो पीवी निकाला उस पीवी का क्यूमुलेटिव पीवी निकाल लो, वाह मज़ा ही आ जाएगा जीवन में। जैसे हमने ए लिखा, फिर ए प्लस बी लिखा, फिर A plus B plus C लिखा, फिर A plus B plus C plus D लिखा, तो इन सबको ऐड कर दिया हमने। बोलिए मेरी बातें आपको समझ आ गई, मैंने क्या कहा? पक्की बात है, समझ आ गया? और आगे देखते हैं। Now use following formulas, now use following formulas. देखिए अब हमें वही फॉर्मूला पुराना वाला ही यूज़ करना है, बस फ़र्क ये है कि वहाँ पे हम इसको यूज़ करते थे सी एफ ए टी और क्यूमुलेटिव C F A T use करते थे, यहाँ पे पीवी और क्यूमुलेटिव पीवी निकालेंगे। किसको यूज़ करेंगे? पीवी को और क्यूमुलेटिव पीवी को यूज़ करेंगे। समझ गए आप मेरी बात? तो देखो फॉर्मूला वही है, कंप्लीटेड ईयर्स जैसे तीन साल या चार साल जो भी है, फिर जितने पैसे हमने लगाए थे दस लाख, फिर जितने पैसे अब तीन साल में वापस आए या चार साल में वापस आए क्यूमुलेटिव ईयर्स में, डिवाइडेड बाय नेक्स्ट ईयर का पीवी कितना है, नेक्स्ट ईयर का सी एफ ए टी नहीं, नेक्स्ट ईयर का पीवी कितना है, इंटू वन या फिर ट्वेल्व। वन भी लिख सकते हो, ट्वेल्व भी लिख सकते हो। ट्वेल्व लिखोगे तो मंथ्स में आंसर आएगा, वन लिखोगे तो पॉइंट्स वाले ईयर में आंसर आएगा। बस फ़र्क क्या पड़ा? फ़र्क इतनी बात का पड़ा कि पहले हम सी एफ ए टी, देखो पहले हम क्या करते थे, पहले हम कैश फ्लो और उनको क्यूमुलेट करते थे, यानी हम कैश फ्लो को ही क्यूमुलेट कर देते थे। अब हम ऐसा नहीं करते, अब हम पहले कैश फ्लो का पीवी निकालते हैं और फिर पीवी को क्यूमुलेट करते हैं। यानी हमने अब पॉलिसी बदल ली है, क्योंकि अब डिस्काउंटेड पे बैक पीरियड है, डिस्काउंटिंग करनी है। क्या अब आप कैश फ्लो को यानी सी एफ ए टी को यूज़ कर सकते हो या आप पीवी को यूज़ करोगे, पीवी को यूज़ करके आगे चलोगे? बताओ आप मुझे सभी बच्चे कमेंट बॉक्स में ज़रा एक आंसर बताओ कि डिस्काउंटेड पे बैक पीरियड के लिए डी जस्ट डिस्काउंटेड पे बीपी, डिस्काउंटेड पे बीपी के लिए हम क्या यूज़ करेंगे? सी एफ यानी कैश फ्लो, बताओ किसे यूज़ करोगे, कैश फ्लो या फिर प्रेजेंट वैल्यू? तो आप कहोगे प्रेजेंट वैल्यू, प्रेजेंट वैल्यू को यूज़ करेंगे और उसके सीवी, उसके क्यूमुलेटिव को यूज़ करेंगे, ठीक है। यानी इन दोनों कॉलम्स को यूज़ ही नहीं करेंगे हम। बहुत बढ़िया। देखिए अब इसी क्वेश्चन को मैं दोबारा बताता हूँ, सेम क्वेश्चन, सेम क्वेश्चन दोबारा, सेम क्वेश्चन दोबारा। कैसे? वही दस लाख लगाए, हर साल इतना इतना सी एफ ए टी आता है, डिस्काउंटिंग रेट है टेन परसेंट, तो हमने हर साल का सी एफ ए टी लिखा, उसको डिस्काउंटिंग रेट से इंटू किया, जब पीवी आ गया, अब प्रेजेंट वैल्यू फर्स्ट ईयर की दिखाई, फिर सेकंड ईयर की प्रेजेंट वैल्यू उसके साथ ऐड कर दी। अब देखो क्या फर्स्ट ईयर, मेरी बात को समझना, आपने पैसा कितना लगाया है, आपकी इनिशियल इन्वेस्टमेंट कितनी है, जल्दी बताओ ज़रा, आप चैट में मुझे आंसर बताया करो, बताओ इनिशियल इन्वेस्टमेंट कितनी है, तो आप कहो टेन लाख, इनिशियल इन्वेस्टमेंट है टेन लाख। क्या फर्स्ट ईयर में पूरे पैसे लौट आए? नो। क्या सेकंड ईयर में पूरे पैसे लौट आए? नो। क्या थर्ड ईयर तक पूरे पैसे लौट आए? नो। क्या फोर्थ ईयर तक पूरे पैसे लौट आए? हाँ, फोर्थ ईयर में तो ज़्यादा आ गए। तो यानी आपका आंसर कहाँ आना है? थर्ड ईयर और फोर्थ ईयर के बीच में। अगर मैं आपसे पूछूं कि आपका जो कैश फ्लो है, जो, जो पूरी पैसे की रिकवरी है वो कब हुई है, तो अब आप मुझे पता है क्या बोलोगे, थर्ड ईयर और फोर्थ ईयर के कहीं बीच में, थर्ड ईयर और फोर्थ ईयर के बीच में, मतलब समझते हो मैं क्या बोल रहा हूँ, यानी तीन साल में तो पूरा पैसा नहीं लौटा, लेकिन फोर्थ ईयर में ज़्यादा ही आ गए, तो थर्ड और फोर्थ के बीच में। तो आप लिखोगे डिस्काउंटेड पे बैक पीरियड का मतलब है थ्री इयर्स। दोबारा बोलो मेरे साथ, डिस्काउंटेड पे बैक पीरियड का मतलब है थ्री इयर्स, पक्की बात है, थ्री इयर्स प्लस आप लिखो दस लाख रुपए, दस लाख रुपए मतलब आपने जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट करी है ना वो दस लाख रुपए माइनस, अब आप लिखो कितने आपके थ्री इयर्स में पैसे आ गए थे, क्योंकि थर्ड ईयर के बाद और फोर्थ ईयर से पहले आपका पैसा रिकवर हो रहा है ना, तो कंप्लीटेड ईयर्स हैं थ्री, आपने इन्वेस्ट किए थे टेन लाख, थर्ड ईयर तक आपके पास आ गए थे सेवन सिक्सटी वन, तो इन दोनों को माइनस करके आपको पता लग जाएगा आपको कितने पैसे की और ज़रूरत है। आपको ये इन दोनों को माइनस करके क्या पता लग रहा है बेटा कि आपको कितने पैसे की और ज़रूरत है, ये पता लग रहा है। और फिर डिवाइडेड बाय नेक्स्ट ईयर में कितने फंड्स आ रहे हैं, नेक्स्ट ईयर में two seventy three two hundred आ रहा है, तो इसे माइनस करो, फिर इधर two seventy three two hundred लिखो, इंटू वन कर दो, इसे क्या कर दो आगे इंटू वन। बोलिए मेरी बातें आपको समझ आ गई मैंने क्या कहा? Am I absolutely clear to all of you? बोलिए मेरी बातें क्लियर हैं? तो इसका आंसर आ जाएगा three point eight seven three years, three point eight seven three years. बोलिए क्लियर है आपको ये बात? ठीक है जी, बहुत बढ़िया। अब अगला सवाल उठता है A R R. A R R एक अलग मेथड है। ए आर आर है अकाउंटिंग रेट ऑफ रिटर्न, इसे एवरेज रेट ऑफ रिटर्न भी बोलते हैं, इसे अकाउंटिंग रेट ऑफ रिटर्न या फिर एवरेज रेट ऑफ रिटर्न भी बोलते हैं। ये इकलौता मेथड है इस पूरे चैप्टर में जिसमें हम पी ए टी को यूज़ करते हैं, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स को यूज़ करते हैं, सी एफ ए टी को यूज़ नहीं करते। यानी इसमें हम डेप्रीसिएशन को एड बैक नहीं करते। रिपीट करो मैंने क्या कहा, इकलौता मेथड। अगर मैं आपसे एमसीक्यू में एक सवाल पूछ लूं, मानो इस बारी के एक आपके एग्जाम में एक एमसीक्यू आ जाए कि विच मेथड यूजेस, वीडियो को लाइक करते रहो भैया, बिना लाइक के कोई नहीं बैठेगा, ध्यान रखना। जो भी लेट ज्वाइन करते हैं लाइक ज़रूर किया करो वीडियो को। मेरा एक सवाल है, विच मेथड, इनमें से कौन सा ऐसा मेथड है जो आपको प्रॉफिट आफ्टर टैक्स यूज करता है कैपिटल बजटिंग में, तो आप बताओगे कि सिर्फ A R R, accounting rate of return या average rate of return method है जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स को यूज़ करता है, बाकी सब सी एफ ए टी को यूज़ करते हैं, है ना। तो देखो होता क्या है, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में जब डेप्रीसिएशन ऐड करते हो तो सी एफ ए टी आ जाता है, लेकिन अब हमें सी एफ ए टी यूज़ नहीं करना, यानी हमें डेप्रिसिएशन ऐड नहीं करना, हमें पी ए टी चाहिए। हमें कौन चाहिए? हमें प्रॉफिट आफ्टर टैक्स चाहिए। रिपीट करो, हमें प्रॉफिट आफ्टर टैक्स चाहिए। क्यों प्रॉफिट आफ्टर टैक्स चाहिए? क्योंकि प्रॉफिट आफ्टर टैक्स ही हमारे काम का है इस क्वेश्चन में। ठीक है जी, बोलिए मेरी बात समझे? मैं ना एक बात आप सबको बताना चाहूँगा, बेटा सुन लो मेरी बात। ये जो सेशन है ना, ईमानदारी से बोल रहा हूँ, दो सेशन लूंगा इन्वेस्टमेंट डिसीजन के नोट्स पढ़ाने के लिए। अगर आपने पूरी ताकत से हंड्रेड परसेंट फोकस के साथ पढ़ लिया ना, पूरा का पूरा इन्वेस्टमेंट डिसीजन रिवाइज हो जाएगा। ट्रस्ट मी ऑन दिस, पूरा इन्वेस्टमेंट डिसीजन रिवाइज हो जाएगा। अकेले बैठ के कभी भी इतनी ताकत नहीं लगा पाओगे, इतनी डिटेल में नहीं पढ़ पाओगे। सच कह रहा हूं मैं, आप इतनी हिम्मत ही नहीं बना पाओगे, क्योंकि ये एक बड़ा चैप्टर है। आपको मेरे साथ रुकना चाहिए और लाइव में रुकना चाहिए, लाइव में बैठना चाहिए, क्योंकि लाइव की, लाइव सेशन की एनर्जी अलग होती है। समझे आप? बहुत से लोग आएंगे और जाएंगे, लेकिन जिन बच्चों ने अच्छी रिवीजन करनी है, क्वालिटी रिवीजन करनी है, वो टिके रहेंगे। मानिए आप मेरी बात को, आप टिके रहिए, ठीक है ना। सुनिए, देखिए, अब हमें अगर, अगर मान लो उसने प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दिया है तो बहुत बढ़िया, नहीं दिया है पता है क्या करेगा, चालाक इतना है ना एग्जामिनर, उसे पता है कि बच्चे को पीएटी भूल जाता है बच्चा, तो पता है जानबूझ के सी एफ ए टी दे देगा। क्वेश्चन में बोलेगा कैश फ्लो ये रे, तो अब हमें उल्टा जाना पड़ेगा। वो जानबूझ के आपको कैश फ्लो आफ्टर टैक्स देगा, आपको उसमें से डेप्रीसिएशन माइनस करके प्रॉफिट आफ्टर टैक्स निकालना पड़ेगा और फिर ए आर आर निकालना होगा। यानी ए आर आर के क्वेश्चन के लिए वो आपसे मेहनत करवा लेगा, वो ए आर आर के क्वेश्चन के लिए आपसे मेहनत करवा लेगा। पता है कैसे करवा लेगा? वो जानबूझ के आपको सी एफ ए टी की फिगर देगा, सी एफ ए टी, आपको सी एफ ए टी में से डेप्रीसिएशन माइनस करके पी ए टी निकालना चाहिए और फिर क्वेश्चन करना चाहिए, P A T one, P A two, ऐसे प्रॉफिट आफ्टर टैक्स तब निकालना चाहिए। निकालोगे? बोलिए, समझे हाँ या ना? तो आपको प्रॉफिट आफ्टर टैक्स निकालना चाहिए। और आपको अब क्या करना होता है सुनो, आपको पहले ये देखना होता है कि शुरू में आपने कितने पैसे इन्वेस्ट किए, फिर आपको हर साल कितना प्रॉफिट मिल रहा है, है ना, प्रॉफिट मिल रहा है पाँच साल का, मान लो कि पाँच साल का प्रोजेक्ट है तो पाँच साल का प्रॉफिट आपको मिल रहा है ना। अब पाँच साल के बाद आपकी टर्मिनल वैल्यू कितनी है, जो आपके पास एसेट है, आपने जो बिल्डिंग खरीदी है या जो प्लांट खरीदा है जिसको आपने बिजनेस में इन्वेस्ट किया है, उसे एंड में बेचोगे भी तो सही। अगर मान लो एक प्रोजेक्ट है, एक प्रोजेक्ट मैंने स्टार्ट किया, प्रोजेक्ट पाँच साल का था, पाँच साल में शुरू में मैंने दस लाख रुपए की एसेट खरीदी, एंड में वो एसेट दो लाख की बिक्री है, तो उसकी टर्मिनल वैल्यू तो है ना, यानी वो एसेट मेरे पास से एंड में जाते जाते दो लाख रुपए की सेल हो रही है ना। तो अगर वो एसेट मेरे से दो लाख रुपए की सेल हो रही है, बोलो मेरी बातें आप समझते हो मैं क्या बोल रहा हूँ?
बोलिए हाँ या ना? मैं रिपीट करता हूँ, देखो रिपीटेशन इस बात का है कि अगर मैंने यहाँ पे इनिशियल INVESTMENT करी है 10 लाख रुपए की, तो ये पैसा अंत तक जाते जाते मेरे पास 2 लाख रुपए की स्क्रैप वैल्यू बचता है। तो अब इसको करने के दो तरीके हैं, देखो कैसे। कुछ बुक्स में, मॉड्यूल के ही कुछ पब्लिकेशंस में एवरेज INVESTMENT ली जाती है, इन दोनों की एवरेज ली जाती है, और कुछ क्वेश्चंस में सिर्फ इनिशियल INVESTMENT ली जाती है। अब आप मुझसे पूछेंगे सर हम कौन सी INVESTMENT लें, हम इनिशियल को लें, सिर्फ 10 लाख को लें डिनोमिनेटर में, या हम 10 लाख प्लस 2 लाख डिवाइडेड बाय 2 करके 6 लाख को लें? बेटा मेरी एडवाइस है दोनों आंसर करके आना। मैं फिर से वही बात बोल रहा हूँ, अब आपको याद करो क्लासेस में मैं क्या बोलता हूँ, मैं यही बात बोलता हूँ कि आपको दोनों लेने चाहिए मेथड। क्यों? क्योंकि मुझे नहीं पता एग्जामिनर के मन में क्या चल रहा है, वो इनिशियल INVESTMENT से चेक करने के लिए बैठा है या एवरेज INVESTMENT से चेक करने के लिए बैठा है। आप दोनों से आंसर निकाल आया करो। सुनो, पहले आप निकालो एवरेज प्रॉफिट। एवरेज प्रॉफिट का मतलब क्या है, जो प्रॉफिट है, जैसे 5 साल के प्रॉफिट्स हैं तो 5 साल के प्रॉफिट ऐड करो, डिवाइडेड बाय 5 करो, यानी आपने 5 साल के प्रॉफिट ऐड किए, डिवाइडेड बाय 5 किए, आपके पास एवरेज प्रॉफिट आ गया। अब आप निकालिए इनिशियल INVESTMENT 10 लाख, टर्मिनल INVESTMENT 2 लाख, जो अंत की INVESTMENT है, जो स्क्रैप वैल्यू। अब कुछ बच्चे कहते हैं कि सर उतने का तो एसेट बिक रहा है, वो हमारी INVESTMENT कैसे है? अरे भाई आखिरी दिन जिस दिन बिजनेस बंद किया उस दिन तक वो पैसा आपका बिजनेस में अटका हुआ था, क्योंकि बिजनेस बंद करने के बाद वो पैसा वापस आया है। रिपीट करो मैंने क्या कहा, क्या वो पैसा आपका इन्वेस्टेड नहीं था बिजनेस में? डेफिनेटली वो इन्वेस्टेड था, क्योंकि जब बिजनेस बंद करोगे तब वो पैसा वापस मिल रहा है। इसका मतलब लास्ट डे आपकी नोशनल INVESTMENT कितनी थी, आपकी अपॉर्चुनिटी INVESTMENT कितनी थी, आपका कितना पैसा बिजनेस में फंसा हुआ था, तो आप कहोगे 2 लाख रुपए फंसा हुआ था। सच बात है। तो अब आपको अगर एवरेज INVESTMENT निकालनी है तो आप initial INVESTMENT plus terminal value दोनों को ऐड करो, डिवाइड बाय 2 करो तो 6 लाख आ जाएगा। ठीक है, अब सुनो, अब ARR कैसे आता है बेटा? ARR आएगा दो मेथड से। कौन कौन से दो मेथड से? ARR आएगा दो मेथड से, एक एवरेज प्रॉफिट आफ्टर टैक्स और डिवाइडेड बाय इनिशियल INVESTMENT, या फिर average profit after tax divided by average INVESTMENT। क्या कहा मैंने? Average profit after tax upon initial INVESTMENT या फिर average profit after tax upon average INVESTMENT। क्या मेरी ये बात समझ आई? जल्दी से मुझे बता दो, जल्दी से बता दो, क्या ये बात क्लियर हो गई? ठीक है जी। तो देखो ऊपर तो एवरेज, एवरेज प्रॉफिट ही रहेगा, ऊपर तो एवरेज प्रॉफिट रहेगा, नीचे या तो इनिशियल INVESTMENT आएगी या एवरेज INVESTMENT आएगी। और अगर देखो क्या लिखा है, if question is silent solve by both the types. भाई देखो भगवान के आगे हाथ जोड़ो, हमें नहीं पता कौन सी मेथड की मांग रख रहा है, वो कुछ मेंशन नहीं किया उसने, तो दोनों मेथड से कराओ, इन दोनों मेथड से कराओ। बोलो मेरी बातें आपको समझ आई, हाँ या ना? जी हाँ, वेरी गुड। वैसे मैंने क्लास में इसके और टाइप्स भी डिस्कस किए हैं, वो मैं रिवीजन में नहीं करना चाहूँगा। रिवीजन में अब सीधा सीधा हम एनपीवी पे आएंगे। एनपीवी सबसे इंपॉर्टेंट टाइप है, बहुत इंपॉर्टेंट टाइप है, इनफैक्ट 80-90% क्वेश्चन इसी टाइप पे बेस्ड है। इसका मतलब होता है net present value. Net present value का मतलब सारे पैसे, देखो जो अगर एक बिजनेस स्टार्ट करोगे तो एक बिजनेस में शुरू में पैसा लगाओगे, फिर उससे हर साल कुछ ना कुछ सी एफ ए टी प्राप्त करोगे, एंड में स्क्रैप वैल्यू भी प्राप्त करोगे, जब एसेट बेचोगे डिस्पोज करोगे तो भी तो पैसा मिलेगा। तो इन सब की प्रेजेंट वैल्यू निकाल दो, इन सभी की प्रेजेंट वैल्यू निकाल दो और इन सब की प्रेजेंट वैल्यूज़ को नेट करके, मैंने क्या कहा, इन सभी की प्रेजेंट वैल्यूज़ को नेट करके आपको एनपीवी निकालनी होती है, नेट करके, तभी तो उसका नाम है नेट प्रेजेंट वैल्यू। उसका नाम क्या है, रिपीट करो, उसका नाम है नेट प्रेजेंट वैल्यू। ठीक है, तो सुनो, आ, कुछ बातों को ध्यान रखना है। जब आप एनपीवी निकालेंगे, संक कॉस्ट को इग्नोर करना है। संक कॉस्ट मतलब जो कॉस्ट पहले ही हो चुकी है वो दोबारा नहीं होगी, वो आपकी जेब से पैसा जा चुका है। जैसे रिसर्च का खर्चा है ना, जैसे मैं क्लास में कई बार ये बात बोलता हूँ कि भाई आप मेरे पास कुछ ना फास्ट ट्रैक के बैच में ये बात बोल देता हूँ मैं बच्चों को कि वो कभी-कभी ना ऐसे भी बच्चे होते हैं जो कहीं और पढ़े होते हैं पहले, उन्होंने वहाँ फ़ीस दी होती है बड़ी भारी भारी और लेकिन कुछ समझ नहीं आया होता, फिर वो उनके पैसे डूब गए होते हैं, फिर वो दोबारा कोचिंग लेने के लिए ढूंढते हैं, फिर हमारे पास आते हैं कहीं से ढूंढ ढांढ के, क्योंकि हमारी ऐड उतनी नहीं होती ना, तो वो हमारे पास आते हैं बाद में। तो मैं उन्हें उन्हें बोलता हूँ कि अरे तुमने जहाँ पहले फ़ीस दी थी वो संक कॉस्ट है। संक कॉस्ट का मतलब वो पैसा जो आप दे चुके हो, बर्बाद हो चुका है, उसके बदले में आपको कुछ नहीं मिला है ना, तो उसे बोल देते हैं संक कॉस्ट। तो उसे बोलते हैं संक कॉस्ट। उसे डिसीजन मेकिंग में इन्वॉल्व नहीं करते। रिपीट करो, संक कॉस्ट को डिसीजन मेकिंग में इन्वॉल्व नहीं करते, उसे इग्नोर कर देते हैं एनपीवी की कैलकुलेशन में, क्योंकि एनपीवी की कैलकुलेशन रेलेवेंट कॉस्ट के बेसिस पे होती है। किसके बेसिस पे होती है? रेलेवेंट कॉस्ट के बेसिस पे होती है, ठीक है ना, उसे कहते हैं संक कॉस्ट। फिर आता है इग्नोर इररेलेवेंट कॉस्ट। बेटा इररेलेवेंट कॉस्ट का मतलब है ऐसी कॉस्ट जो चेंज नहीं होती अलग अलग सिचुएशन में। अगर आप प्रपोजल ए सिलेक्ट करो तो भी वो दस हज़ार है, प्रपोजल बी सिलेक्ट करो तो भी वो दस हज़ार है, यानी वो कॉस्ट होनी ही है। ठीक है जी, मेरी बातों को समझिए, वो कॉस्ट होनी ही है, चाहे आप प्लान ए चुनो चाहे आप प्लान बी चुनो। मेरी बात समझे आप, मैंने क्या कहा, यानी वो कॉस्ट इनकर होनी ही है, चाहे आप प्रपोजल वन को चुनो। मानो कि मेरे पास दो मशीनें के चॉइस है कि मैं मशीन ए भी खरीद सकता हूँ, मशीन बी भी खरीद सकता हूँ। मैं ए खरीदूँ तब भी दस हज़ार रुपये का खर्चा रेंट का जाना है बिल्डिंग का, मशीन बी खरीदूँ तो भी रेंट दस हज़ार जाना है बिल्डिंग का। तो भाई जब दोनों केसेस में रेंट दस हज़ार जाना है तो उसे इग्नोर करके डिसीजन लो, उसको इग्नोर, उसको ट्रीट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो दोनों केसेस में खर्चा बराबर है, क्योंकि वो खर्चा दोनों केसेस में बराबर है। बोलिए मेरी बातें समझे आप, मैंने क्या कहा? गुड। तो इसमें आप इग्नोर कर दीजिए अपोर्शनड एक्सपेंसेस को भी। अपोर्शनड एक्सपेंसेस कौन से होते हैं? अगर मानो क्वेश्चन है, क्वेश्चन में लिखा है कि हमारे जनरल ओवरहेड हेड ऑफिस के अपोर्शन हो रहे हैं। मैं रिपीट करता हूँ, हेड ऑफिस के कुछ खर्चे हो रहे हैं और वो हमारे ऊपर अपोर्शन हो रहे हैं। तो अगर हमारे ऊपर हेड ऑफिस के कुछ खर्चे अपोर्शन हो रहे हैं, रिपीट करो, अगर हमारे ऊपर यानी हम जो प्रोजेक्ट कर रहे हैं, जो काम हम करने वाले हैं, जो नया काम हम खोल रहे हैं, उस काम पे जनरल डिपार्टमेंट के, फैक्ट्री के डिपार्टमेंट के या हमारे हेड ऑफिस के कुछ खर्चे अपोर्शन किए जा रहे हैं, तो वो भी इरेलीवेंट है, उन्हें भी इग्नोर करो। कौन कौन से तीन तरह के खर्चे इग्नोर करने, ज़रा जल्दी से बताओ। मैंने, मैं एक बार इसे हटा देता हूँ आपके सामने से, आप मुझे बताओ मैंने कौन कौन से तीन तरह के खर्चे इग्नोर करने को कहा है। मैंने कहा संक कॉस्ट को इग्नोर करो, संक कॉस्ट को इग्नोर करो, जो हो चुकी है पहले इनकर कर चुके हो, रिसर्च विसर्च का खर्चा जिसका कोई बेनिफिट आपको मिला नहीं मिला हमें नहीं देना, लेकिन वो दोबारा इनकर नहीं होगा, जो पहले हो चुका है खत्म हो चुका है, उसे इग्नोर करो, पहली बात। दूसरी बात, दूसरी बात क्या होती है, देखो ये तो हो गया संक कॉस्ट है ना। फिर अगला सवाल उठता है, अगला सवाल का मतलब है कि भाई अगर कोई इरेलीवेंट कॉस्ट है, इरेलीवेंट कॉस्ट जो चेंज नहीं हो रही उसे भी इग्नोर करो। और तीसरी बात, अगर कोई अपोर्शन हो रहा है खर्चा, अपोर्शन मतलब वो एक्चुअली में इनकर नहीं हो रहा, वो सिर्फ बट रहा है। अपोर्शन का मतलब है कि वो खर्चा एक्चुअली में खर्च नहीं हो रहा, सिर्फ बट रहा है, तो उसे भी इग्नोर करो। मैं ये नहीं कह रहा सारे ओवरहेड को, नालायक एक दुष्ट बच्चा कह रहा है सारे के सारे ओवरहेड, ना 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 ना, सारे ओवरहेड नहीं, सिर्फ अपोर्शनड ओवरहेड। बेटा ठीक ठीक लिखो, अपोर्शनड ओवरहेड, ठीक है ना, वो इग्नोर होंगे। पीवी क्या होती है? अब सब बड़ा सवाल ये उठता है प्रेजेंट वैल्यू क्या होती है। बेटा प्रेजेंट वैल्यू का मतलब है कि जैसे भी फ्यूचर में हमें पैसे मिलने हैं, मान लो मुझे एक साल बाद एक लाख मिलना है, दो साल बाद दो लाख मिलने हैं, तीन साल बाद पाँच लाख मिलने हैं, तो इनकी आज की वैल्यू क्या है, इन सब की आज की वैल्यू क्या है, इनके ऊपर से इंटरेस्ट के भूत को उतारो। मैं क्या बोलता हूँ, इन सब के ऊपर से इंटरेस्ट के भूत को उतारो। तो जैसे जो फ्यूचर वैल्यूज़ हैं, जो पैसा मुझे फ्यूचर में मिलने वाला है, ये सब फ्यूचर वैल्यूज़ है ना, इसे इंटरेस्ट का भूत उतारो। इसका मतलब होता है इसको डिस्काउंट करो, इसका मतलब इसको डिस्काउंटिंग फैक्टर से इंटू करो, इसका मतलब इसे प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर से इंटू करो। इस बात को बोलते हैं प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर, इसको बोलते हैं डिस्काउंटिंग फैक्टर। तो जब हम फ्यूचर की वैल्यूज़ को डिस्काउंटिंग फैक्टर से इंटू करते हैं तो जो हमारे पास आता है वो प्रेजेंट वैल्यू निकल कर आती है। हमारे पास जो निकल कर आती है वो प्रेजेंट वैल्यू निकल कर आती है इस तरीके से। बोलिए मेरी बातें समझे? इसे मैं कई बारी प्यार में ये भी बोल देता हूँ कि इन इंटरेस्ट के भूत को उतारो। क्या बोलता हूँ मैं? इंटरेस्ट के भूत को उतारो, ठीक है। जैसे अपोर्शन एक्सपेंसेस क्या होते हैं, जैसे सोचो हमारा हेड ऑफिस है, अब हेड ऑफिस के ये 80 लाख के खर्चे हो रहे हैं। एग्जाम्पल लो, हमारा एक हेड ऑफिस है, हेड ऑफिस में 80 लाख रुपया खर्च हो रहा है, वो होना ही है, उसे आप इग्नोर नहीं कर सकते। तो उसे अलग अलग प्रोजेक्ट पे बांटने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर एक प्रोजेक्ट ना भी होता, इमेजिन करो ये वाला प्रोजेक्ट ना भी हो रहा होता तो भी ये खर्चा 80 लाख ही होता। अब ये प्रोजेक्ट आ गया तो भी ये खर्चा 80 लाख ही है, तो ये खर्चा इरेलीवेंट है, बिना मतलब के इसे अपोर्शन करके इसके ऊपर इसके खर्चे को बढ़ाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो 80 लाख लगने ही थे पहले भी अभी भी, कोई फर्क नहीं पड़ रहा, ठीक है। अब बात आती है फॉर्मेट फॉर एनपीवी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना। जब हम एनपीवी निकालना चाहते हैं तो हम पहले एनपीवी का एक फॉर्मेट तैयार करते हैं। एनपीवी के फॉर्मेट में हम ये लिखते हैं कि हमारी जेब से आउटफ्लो कितना होगा। आउटफ्लो मतलब हमारी जेब से कितना पैसा बाहर जाएगा। रिपीट करो, हम पहले ये देखते हैं हमारी जेब से कितना पैसा आउटफ्लो होगा। आउटफ्लो मतलब जाएगा, तो पहले उसे देखते हैं। फिर उसमें हम देखते हैं परचेज ऑफ मशीन कितने की करी हमने, मशीन खरीदी मानो 80 लाख की, अब लेकिन उसके लिए ओल्ड मशीन हमने बेच दी 20 लाख की, वो भी माइनस कर दो। हमें कोई सब्सिडी या ग्रांट मिला, सरकार ने हमें पैसा दे दिया 10-20 लाख रुपए कि भैया तुम बड़ा अच्छा काम कर रहे हो, तुम तो गाँव में बैठ के इंडस्ट्री लगा रहे हो, बहुत बढ़िया काम कर रहे हो, माइनस कर दो, तो उसमें सब्सिडी या ग्रांट को माइनस कर देते हैं। वो डिपेंड करता है वो कब मिल रहा है। तो अगर वो जीरो पीरियड पे मिल रहा होगा तो पीवी फैक्टर वन हो जाएगा। और अगर कभी-कभी ऐसा भी होता है, क्वेश्चन की लैंग्वेज को ध्यान से पढ़ा करो, मूर्ख मत बना करो, मूर्ख मत बना करो, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ा करो। कभी-कभी क्वेश्चन आपको ये कहता है कि आपने एक प्रोजेक्ट लगाया लेकिन आपको ग्रांट मिला at the end of first year, zero period पे नहीं मिला, आज नहीं मिला, जब मशीन खरीदी तब नहीं मिला, एक साल बाद मिला। कभी-कभी ग्रांट एक साल बाद मिलता है। अगर आपको ग्रांट एक साल बाद मिला तो यहाँ पे टाइम पीरियड में वन आ जाएगा, ठीक है। और फिर पीवी फैक्टर लोगे, मानो कि टेन परसेंट का पीवी फैक्टर है तो पॉइंट नाइन जीरो नाइन से इंटू करोगे फिर ग्रांट को, तो जो ग्रांट के पैसे होंगे दस लाख उसे पॉइंट नाइन जीरो नाइन से इंटू करके फिर माइनस करोगे। समझ गए? गुड गुड। फिर वर्किंग कैपिटल लगानी पड़ती है। यूजुअली जीरो पीरियड पे वर्किंग कैपिटल लगाते हैं, जितनी भी वर्किंग कैपिटल लगाते हैं वो एंड में वापस भी आ जाती है। देखो याद रखना कि वर्किंग कैपिटल हम जितनी भी इन्वेस्ट करते हैं वो प्रोजेक्ट के एंड में वापस आ जाती है। इस बात को हमेशा याद रखना कि working capital is recovered at the end of the project. मान लो हमने दस लाख रुपए की वर्किंग कैपिटल लगाई थी तो एंड में दस लाख की वर्किंग कैपिटल वापस आएगी, दस लाख की वर्किंग कैपिटल उस वक्त के पीवी फैक्टर से मल्टीप्लाई होकर वापस आ जाएगी। ऑब्वियसली बात है, क्योंकि चार साल बाद आ रही है तो चार साल बाद की पैसे की कीमत कम हो गई होगी तो कम वाली कीमत से मल्टीप्लाई होकर आएगी, है ना। फिर देखो हम हर इनफ्लो में दिखाते हैं हर साल हमें कितना पैसा मिलने वाला है। अगर मैं एक प्रोजेक्ट स्टार्ट करूंगा, अगर मैं एक बिजनेस स्टार्ट करूंगा तो उस बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए मैंने पैसा लगाया होगा, तो मैंने जितना भी पैसा लगाया होगा और ये तो ऊपर लगा दिया पैसा, अब मुझे उसके बदले में क्या मिला होगा, तो सी एफ ए टी मिला होगा। जैसे फर्स्ट ईयर का C F A T, second year का C F A T, third year का C F A T, fourth year का सी एफ ए टी, फिर, फिर फोर्थ ईयर के एंड में ही हम मान लो प्रोजेक्ट चार साल का ही था तो चार साल के एंड में मैं एसेट को भी बेच दूंगा स्क्रैप वैल्यू पे और वर्किंग कैपिटल को भी रिकवर कर लूँगा और फिर इन सबको डिस्काउंटिंग फैक्टर से इंटू करके मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो मेरे पास पी वी सी आई भी आ जाएगा, यानी present value of cash outflow, और ये आ जाएगा present value of cash inflow. मैं रिपीट करता हूँ, present value of cash outflow और present value of cash inflow, और इन दोनों को नेट कर दो। नेट मतलब इन दोनों को माइनस कर दो, तो पी वी सी ओ और पी वी सी आई इन दोनों को माइनस कर दो, तो P V C I minus P V C O यानी बी माइनस ए, बी में से ए माइनस करो, इनफ्लो में से आउटफ्लो को माइनस करो, आने वाले पैसे में से जाने वाले पैसे को माइनस करो, माइनस करके आपके पास एनपीवी आएगा, नेट प्रेजेंट वैल्यू। ठीक है जी। हाँ, क्वेश्चन बोले या ना बोले वर्किंग कैपिटल हमेशा वापस आती है, करेक्ट। क्वेश्चन कहे या ना कहे वर्किंग कैपिटल हमेशा वापस आती है। ठीक है जी। देखिए अब डिसीजन क्या होता है यूजुअली, अगर एक ही प्रोजेक्ट है, सोचो एक ही प्रोजेक्ट का क्वेश्चन है, अगर प्रोजेक्ट की एनपीवी पॉजिटिव है या जीरो है तो उसे एक्सेप्ट कर लो, और अगर नेगेटिव है तो रिजेक्ट कर दो। अब आप मुझसे ये पूछोगे कि अगर एनपीवी जीरो है तो क्यों एक्सेप्ट कर रहे हो सर, तब क्यों एक्सेप्ट कर रहे हो? देखो एनपीवी जीरो होने का मतलब ये नहीं है कि प्रोजेक्ट ने कुछ नहीं कमाया। कई मूर्ख बच्चे ये सोचते हैं कि एनपीवी जीरो है इसका मतलब प्रोजेक्ट ने कुछ कमाया ही नहीं। नहीं, इसका ये मतलब नहीं है कि अगर एनपीवी ज़ीरो है तो प्रोजेक्ट ने कुछ नहीं कमाया, ऐसा नहीं है। एनपीवी ज़ीरो होने का मतलब है बेटा कि एनपीवी ने हमारी उम्मीद से ज़्यादा नहीं कमाया। हमारी उम्मीद थी दस परसेंट कमाने की, मानो हमारी उम्मीद थी दस परसेंट कमाने की, तो प्रोजेक्ट ने दस परसेंट ही कमाया, इसका ये मतलब है। इसका मतलब ये नहीं है कि प्रोजेक्ट ने कुछ नहीं कमाया, इसका मतलब है प्रोजेक्ट ने ज़्यादा नहीं कमाया, ठीक है, जितनी उम्मीद थी उससे ज़्यादा। तो देखो एनपीवी ज़ीरो का मतलब ये नहीं है कि कुछ नहीं कमाया, नॉट अर्निंग एनीथिंग, इसका मतलब ये नहीं है। इसका मतलब है कि कोई एक्स्ट्रा अर्निंग नहीं हुई, एग्जैक्ट उसी रेट पे कमाया है। एनपीवी इक्वल टू ज़ीरो होने का मतलब क्या है कि कुछ नहीं कमाया, इसका मतलब है कि जितने रेट पे आपने सोचा था एग्जैक्ट उतने रेट पे कमाया, उस रेट से एक्सेस कुछ नहीं कमाया, ज़्यादा नहीं कमाया, ठीक है। आ, ये सब बातें। फिर देखो गोल्डन रूल मैंने आपको पढ़ाए थे, money saved is money earned. क्या बोला था मैंने आपको? Money saved is money earned. कुछ क्वेश्चंस ऐसे होंगे जिसमें ना आपको रियल इनफ्लो नहीं मिल रही होगी, पैसा नहीं आ रहा होगा। मतलब कई बार ऐसा होता है, जैसे एग्जांपल लो, आजकल ना हम सब लोग सोच रहे हैं कि इलेक्ट्रिक कार ले लें, है ना। आप में से कुछ लोगों ने ले भी ली है, मैंने नहीं ली है अभी तक, मेरे पास तो साइकिल है, वो तो पैदल पैरों से ही चल जाती है, पैडल मार मार के, है ना। तो कुछ लोग लेकिन सोच रहे हैं कि वो अपनी पेट्रोल कार बेच दें, पेट्रोल कार बेचकर ईवी ले लें, इलेक्ट्रिक व्हीकल ले लें। क्यों? क्योंकि अब क्या इलेक्ट्रिक व्हीकल से उनको कमाई होगी इतना महंगा व्हीकल खरीदने से? नहीं, लेकिन उनके पैसे बचेंगे। देखो कभी-कभी ऐसा होता है कि हम कमाएंगे नहीं लेकिन मनी बचाएंगे, money, money saved is money earned, जो बचा लेंगे समझो वो कमा लेंगे। तो money saved is money earned, इसका ये मतलब है कि कई क्वेश्चनों में ऐसा होता है कि हमने कुछ कमाया नहीं होगा लेकिन बचाया होगा, तो जितनी बचत होगी उसी को हम अपना इनफ्लो मान लेंगे, जितनी बचत होगी हम उसी को अपना इनफ्लो मानेंगे, उसी को अपनी रेवेन्यू मान के क्वेश्चन करेंगे। यानी कई क्वेश्चनों में मैं कई क्वेश्चन ऐसे दिखाता हूँ आपको जिनमें money saved is money earned का कंसेप्ट लगेगा, यानी जितने पैसे बचाए हैं उसी को अपना रेवेन्यू मान लेंगे, जितने पैसे बचाए हैं उसी को अपना रेवेन्यू मान लेंगे। अगला है money foregone is money expensed, money foregone is money expensed. बोलिए मेरी बातें आप समझ गए मैंने क्या कहा? Money foregone is money expense, इसका मतलब है जो आप नहीं कमा पाए, जो आपका पैसा कमा सकते थे गवा दिया, वो पैसा आपका खर्चा है। जैसे सोचो एग्जाम्पल लेते हैं, आपके पास एक बिल्डिंग है, उस बिल्डिंग को आपने किराए पे दिया हुआ था, वहां से एक लाख रुपए किराया आता था। सोचो कि आपको एक लाख रुपए किराया आता था, ठीक है जी, ठीक है मेरी बात, आपको एक लाख रुपए किराया आता था, लेकिन अब आपने उसी बिल्डिंग में अपना ऑफिस बना लिया, बिल्डिंग खाली करा ली किराएदारों से, आपने किराएदारों को निकाल दिया, आपने कहा चलो चलो निकलो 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 निकलो, आपने अपने सभी किराएदारों को निकाल दिया। मैं क्या बोल रहा हूँ समझ आ रहा है आपको? आपने अपने सभी किराएदारों को निकाल दिया और किराएदारों को निकाल देने के बाद आपने वहीं पर ही अपने लिए मान लो, मान के चलो कि अपने ऑफिस बना लिया। तो अब आप वहाँ से रेंटल नहीं प्राप्त कर पा रहे, जब रेंटल नहीं प्राप्त कर पा रहे वही आपकी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है, वही आपकी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है। यानी money foregone is money expensed. क्या कहा मैंने? Money foregone is money expensed. जो पैसा फोरगो हो गया वही आपका एक्सपेंस है।
जो पैसा आप कमा सकते थे लेकिन आपने नहीं कमाया वो आपका एक्सपेंस मान लो, उसे आप अपना एक्सपेंस मान लो। ठीक है बेटा, गुड। पीआई यानी प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स क्या होती है, इसे डिजायरेबिलिटी इंडेक्स भी बोलते हैं। ये कैसे निकलता है? पीवीसीआई अपॉन पीवीसीओ। देखो एनपीवी कैसे निकल रहा था, मुझे सच सच बताना, एनपीवी कैसे निकल रहा था? एनपीवी निकल रहा था PVCI minus PVCO, present value of cash inflow minus present value of cash outflow. और पीआई कैसे आता है बेटा? पीआई आता है पीवीसीआई अपॉन पीवीसीओ। क्या बोला मैंने? Present value of cash inflow upon present value of cash flow outflow. तो देखो इन दोनों में क्या कुछ मैचिंग चीजें हैं? हाँ, ये माइनस करके निकलता है, ये डिवाइड करके निकलता है, है ना। तो बस काफ़ी कुछ मैचिंग है इसमें। हम पीवीसीआई देखो बनाएंगे ऐसे ही स्टेटमेंट, बिल्कुल ऐसे ही स्टेटमेंट बनाएंगे जैसे यहाँ बनाई थी ना हमने स्टेटमेंट अभी, ये वाली स्टेटमेंट, ऐसी ही स्टेटमेंट वर्किंग नोट में बनाएंगे, बिल्कुल ऐसी। उसमें हम पीवीसीओ दिखाएंगे, पीवीसीआई दिखाएंगे, बट उन्हें माइनस नहीं करेंगे, अब डिवाइड करेंगे। इस बार माइनस नहीं करेंगे, डिवाइड करेंगे। ठीक है जी, बोलिए मेरी बातें समझ गए आप, मैंने क्या कहा? तो पीआई में क्या करते हैं, पीवीसीआई अपॉन पीवीसीओ, इन दोनों को डिवाइड करते हैं। और इसका डिसीजन क्या होता है, अगर PI greater than equal to one है, जैसे एनपीवी में था कि अगर greater than equal to zero है तो सिलेक्ट कर लो, अब यहाँ पे है कि अगर greater than equal to one है तो एक्सेप्ट कर लो। और एनपीवी में क्या था, एनपीवी में था कि अगर लेस देन जीरो है तो रिजेक्ट कर दो, यहाँ पे है कि अगर लेस देन वन है तो रिजेक्ट कर दो, क्योंकि यहाँ डिवाइड कर रहे हैं, यहाँ माइनस नहीं कर रहे हैं, यहाँ डिवाइड कर रहे हैं। समझ गए आप मेरी बात? आगे देखिए, अब मैंने यहाँ पे इसका एक्सप्लेनेशन भी दिया है। एनपीवी माइनस करके आता है, पीआई डिवाइड करके आता है। इसमें ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो को एक्सेप्ट करते हैं, इसमें greater than equal to one को एक्सेप्ट करते हैं, इसमें लेस देन जीरो को रिजेक्ट करते हैं, इसमें लेस देन वन को रिजेक्ट करते हैं। ठीक है जी, यहाँ पे सोचते हैं अगर पॉजिटिव एनपीवी वाला प्रोजेक्ट है जिसकी हाईएस्ट पॉजिटिव एनपीवी, हाईएस्ट मतलब ज़्यादा से ज़्यादा पॉजिटिव एनपीवी है, उसे सिलेक्ट करो। यहाँ सोचते हैं जिसकी ज़्यादा से ज़्यादा पीआई है उसे सिलेक्ट करो। पीआई को बहुत अच्छा माना जाता है क्योंकि पीआई के बेसिस पे ही रैंकिंग की जाती है। क्या कहा मैंने, पीआई को अच्छा किस लिए माना जाता है? क्योंकि पीआई के बेसिस पे ही रैंकिंग की जाती है। बोलो मेरी बातें आपको समझ आई, मैंने क्या कहा? गुड। फिर एक एनपीवी इंडेक्स है, एनपीवी इंडेक्स पीआई की तरह ही है, जैसे इसमें बस एनपीवी अपॉन पीवीसी कर देते हैं। मतलब जैसे बेटा इधर सुनो, मेरी बात को ध्यान से सुनो, इसे भूल जाओ, खाली इतने पोर्शन को देखो, ये क्या है, इसे भी भूल जाओ, अभी इसे भी भूल जाओ। बताओ ये क्या लिखा है आपके सामने, जल्दी से बताओ सभी लोग जरा कमेंट बॉक्स में बताओ कि पीवीसीआई माइनस पीवीसीओ कौन होता है? पीवीसीआई माइनस पीवीसीओ वो एनपीवी होता है, है ना। तो अगर एन और ये, अच्छा इसे हटा दो, अब ये बताओ ये कौन होता है, इसे भी हटा दो, ये कौन होता है, पीवीसीआई बाय पीवीसीओ। तो आप कहोगे सर पीवीसीआई बाय पीवीसीओ तो पीआई होता है, प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स होता है। ये फॉर्मूला किसका है, प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स का। तो जब आप इन दोनों फॉर्मूला को मर्ज कर देते हो, ऊपर एनपीवी नीचे पीवीसीओ, तो इसे बोलते हैं एनपीवी इंडेक्स। इसे क्या बोलते हैं बेटा, एनपीवी इंडेक्स।
क्या बोलते हैं? एनपीवी इंडेक्स, क्योंकि ऊपर एनपीवी आ गया, नीचे पीवीसीओ आ गया, तो इन दोनों को डिवाइड करके बनता है एनपीवी इंडेक्स, एनपीवी इंडेक्स बनता है। ठीक है जी। अगला है आईआरआर क्या होता है? आईआरआर मतलब internal rate of return. IRR word का मतलब क्या है बेटा? इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न। ठीक है ना। सुनिए, आईआरआर का मतलब है जिस रेट पे एग्जैक्टली प्रोजेक्ट ने कमाया है, जिस रेट पे उस प्रोजेक्ट ने एग्जैक्टली कमाया है, मतलब उस रेट से अधिक नहीं कमाया, जिस रेट पे एनपीवी जीरो आ जाता है उसे कहते हैं आईआरआर। क्या कहा मैंने, रिपीट करो। इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न का मतलब है जिस रेट पे एनपीवी जीरो आ जाएगा। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, सुनो, इसके लिए ना हम कोई स्टेटमेंट बनाते हैं और दो बार एनपीवी निकालते हैं। एक बार कम रेट पे एनपीवी निकालते हैं ताकि एनपीवी पॉजिटिव आ जाए, एक बार ज़्यादा रेट पे एनपीवी निकालते हैं ताकि एनपीवी नेगेटिव आ जाए। मैं दोबारा बोलता हूँ, एक बार आप कम रेट पे एनपीवी निकालते हो ताकि एनपीवी पॉजिटिव आ जाए, एक बार आप ज़्यादा रेट पे एनपीवी निकालते हो ताकि एनपीवी नेगेटिव आ जाए। क्या मेरी दोनों बातें आपको समझ आ गई? मैंने क्या कहा? बोलिए, मेरी बातें समझे आप, मैंने क्या कहा? तो हमें पॉजिटिव एनपीवी और नेगेटिव एनपीवी चाहिए होता है, क्योंकि इन दोनों के बीच में कहीं जीरो एनपीवी आएगा। हमें कहाँ पे पहुंचना है बेटा? हमें एक ऐसी जगह पे पहुंचना है जहाँ पे जीरो एनपीवी आएगा। हमें कहाँ पे पहुंचना है? हमें एक ऐसी जगह पे पहुंचना है जहाँ पे जीरो एनपीवी आएगा। ठीक है, तो जीरो एनपीवी पे पहुंचने के लिए हम एक नंबर लाइन बनाते हैं, यानी लोअर रेट यानी फाइव परसेंट और लोअर रेट की एनपीवी जैसे कि हंड्रेड रुपीज़, फिर एक हायर रेट, हायर रेट जैसे कि टेन परसेंट और हायर रेट वाली एनपीवी जैसे कि माइनस सिक्सटी। तो हमने क्या किया, हमने लोअर रेट और लोअर रेट की एनपीवी को लिखा, हायर रेट और हायर रेट की एनपीवी को लिखा, और अब उनके बीच में कहीं वो रेट खोजना है जिसे आईआरआर बोलते हैं या वाईटीएम बोलते हैं, यील्ड टू मैच्योरिटी। क्या बोलते हैं बेटा? Yield to maturity. IRR actual earning rate, जितना प्रोजेक्ट ने असलियत में कमाया है वो रेट, उस रेट पे एनपीवी जीरो होगी। और वो निकालते कैसे हैं, उसका फॉर्मूला क्या है सुनो। फॉर्मूला है lower rate plus lower rate NPV into difference of rates upon difference of NPV. क्या फॉर्मूला बताया मैंने, दोबारा बताओ मुझे लिख के, आप लोग जरा गाइड करो, मुझे डिक्टेट करो। बताओ आईआरआर के लिए या फिर वाईटीएम के लिए क्या फॉर्मूला है? आप बोलोगे लोअर रेट, लोअर रेट जैसे कि पाँच परसेंट, फिर लोअर रेट वाली एनपीवी, लोअर रेट वाली एनपीवी, लोअर रेट पे एनपीवी आई थी सौ रुपये की, into difference of rates, difference of rates upon difference of NPV.
तो यानी आप दोनों के रेट्स का अंतर निकालो। तो दोनों के रेट्स का अंतर कितना है? Ten percent minus five percent और difference of NPV, NPV hundred minus of minus sixty, क्योंकि ये माइनस है, माइनस माइनस बेटा प्लस हो जाता है। आपको पता है ना, अगर आप माइनस में माइनस कर दो तो प्लस हो जाएगा, जब आप माइनस में माइनस कर दोगे तो प्लस हो जाएगा। तो आंसर आ जाएगा five percent plus rupees hundred into five percent upon one sixty. बस फिर इसे सॉल्व कर दो तो आपके पास आईआरआर की परसेंटेज आ जाएगी। कितनी आ जाएगी बता दो आप मुझे। फॉर्मूला क्लियर हुआ? जल्दी से बताओ, क्या आपको फॉर्मूला क्लियर हुआ? मैंने क्या कहा बेटा? देखो आपके पास फॉर्मूला आया लोअर रेट, ये ध्यान रखना, लोअर रेट और यहाँ पे डिफरेंस ऑफ रेट, यहाँ पे लोअर रेट वाली एनपीवी और यहाँ पे डिफरेंस ऑफ एनपीवी, यानी इन दो जगहों पे नंबर्स आएंगे और इन दो जगहों पे रेट्स आएंगे। सुनो, इन दोनों जगहों पे रेट्स आएंगे और इन दोनों जगहों पे नंबर्स आएंगे, रुपीज़ में, अमाउंट में, है ना, डॉलर में, जिसमें भी। तो ये है आईआरआर का फॉर्मूला। किसका फॉर्मूला है? आईआरआर। अब इसमें कुछ बच्चों के सवाल होते हैं कि सर हम लोअर रेट कैसे सिलेक्ट करें, हायर रेट कैसे सिलेक्ट करें। बेटा ज़्यादातर क्वेश्चनों में ना, इस पर टाइम मत वेस्ट करना उतना, ज़्यादातर क्वेश्चंस में जैसे इसका आंसर बच्चे बता रहे हैं eight point one two five आ रहा है, ऐसे आ रहा है, ठीक है। ज़्यादातर क्वेश्चन में lower rate higher rate given होगा। क्या कहा मैंने, रिपीट करो। ज़्यादातर क्वेश्चनों में लोअर रेट और हायर रेट गिवन होगा नीचे क्वेश्चन के नीचे, और नहीं दिया है तो जैसे क्वेश्चन में इंटरेस्ट रेट दिया है उस रेट को आप लोअर रेट मान लो, और अगर टैक्स रेट दिया हुआ है तो I one minus T करो। अगर मानो डिबेंचर का क्वेश्चन है तो I one minus T करो, जैसे डिबेंचर है मान लो, तो डिबेंचर का इंटरेस्ट है टेन परसेंट, टैक्स रेट है थर्टी परसेंट, तो पहला रेट आप सेवन परसेंट ले लो, तो पहली कैलकुलेशन आप सेवन परसेंट के रेट को लेके कर लो, ठीक है ना। फिर उससे आपको अंदाज़ा लग जाता है कि आपको कितना आगे बढ़ना है या कितना पीछे जाना है। अब सुनो, अगर पहला रेट आपने लिया और आंसर पे पॉजिटिव एनपीवी आ गया तो रेट को बढ़ाना है, पॉजिटिव आया ना, यानी हम इस, इस रेट से यानी पाँच परसेंट से सौ रुपये ज़्यादा कमा रहा है ये प्रोजेक्ट। इस लाइन की इंटरप्रिटेशन को समझो, इंटरप्रिटेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे बच्चे रट्टे लगाते हैं, मैं नहीं चाहता कि आप रट्टे लगाओ, मैं चाहता हूँ कि आप समझो, ध्यान से सुनो। इसका मतलब है कि पाँच परसेंट अगर आप कमाना चाहते थे तो इस प्रोजेक्ट ने आपको पाँच परसेंट से सौ रुपये की ज़्यादा कमाई दी है। रिपीट करो, रिपीट करो, रिपीट करो। अगर आप पाँच परसेंट कमाना चाहते थे इस प्रोजेक्ट में तो ये प्रोजेक्ट ने आपको पाँच परसेंट से हंड्रेड रुपीज़ ज़्यादा की कमाई दी है। और अगर आप टेन परसेंट कमाना चाहते थे तो इस प्रोजेक्ट ने आपको टेन परसेंट से सिक्सटी रुपीज़ कम की कमाई दी है। आपको मेरी दोनों बातें समझ आई मैंने क्या कहा? यानी आपको पाँच परसेंट से सौ रुपये ज़्यादा की कमाई आई है और आपको टेन परसेंट से सिक्सटी रुपीज़ कम की कमाई आई है। दोनों बातें क्लियर हो गई? पाँच परसेंट से सौ रुपये ज़्यादा और दस परसेंट से साठ रुपये कम।
इतनी कमाई आई है। सर मुझे परफेक्टली समझ आ गया मुझे कितनी कमाई आई है। तो यानी असलियत में ना तो आपको पाँच परसेंट एग्जैक्ट कमाई आई है, उससे ज़्यादा आए हैं, ना ही टेन परसेंट एग्जैक्ट कमाई है, उससे कम आए हैं। तो कौन सी परसेंटेज आई है? इसका मतलब eight point one two five percent पे कमाई आई है जिस पे एनपीवी जीरो हो जाएगा। अगर आप उस पर एनपीवी निकालते तो एनपीवी जीरो हो जाता, क्योंकि आपने पाँच परसेंट से ज़्यादा कमाया है और दस परसेंट से कम कमाया है। आपने पाँच परसेंट से ज़्यादा कमाया है और दस परसेंट से कम कमाया है, इसका मतलब आपने eight point one two five percent कमाया है जिस पे आपकी एनपीवी जीरो बनेगी। उसी रेट को आईआरआर बोलते हैं। अब समझे आप आईआरआर की इंटरप्रिटेशन क्या होती है? मैं लास्ट टाइम दोबारा बोल रहा हूँ उन बच्चों के लिए जिन्होंने पहले ढंग से नहीं सुना। इसका मतलब यह है कि इस प्रोजेक्ट ने कितने रेट पे कमाया, तो आपने पाँच परसेंट से सौ रुपये ज़्यादा कमाए और आपने टेन परसेंट से सिक्सटी रुपीज़ कम कमाए, फाइव परसेंट से आपने हंड्रेड रुपीज़ ज़्यादा कमाए और टेन परसेंट से आपने सिक्सटी रुपीज़ कम कमाए। तो कितने रेट पे कमाया, यानी आपने eight point one two five percent आपका आईआरआर है उस रेट पे कमाया जिस रेट पे एनपीवी जीरो होती है, जिस रेट पे एनपीवी जीरो होती है। बोलिए समझे आप मैंने क्या कहा? फिर एनपीवी और आईआरआर का कॉन्फ्लिक्ट भी होता है कभी-कभी किसी किसी क्वेश्चन में। कॉन्फ्लिक्ट का मतलब क्या होता है? ठीक है जी, बोलिए मेरी बातें आपको समझ आती है मैंने क्या कहा? मैं दोबारा बोलता हूँ, प्लीज़ ध्यान दीजिए। NPV versus IRR, NPV versus IRR का मतलब है कि आपने कभी-कभी ना कोई ऐसा प्रोजेक्ट होगा जिस प्रोजेक्ट में ए प्रोजेक्ट की एनपीवी कम है, बी की ज़्यादा है, तो बताओ अगर एनपीवी के अकॉर्डिंग डिसीजन लोगे तो किसे सिलेक्ट करोगे? अगर आप एनपीवी के अकॉर्डिंग डिसीजन लोगे, बोलो मेरी बात, एनपीवी के हिसाब से अगर आप डिसीजन लोगे तो प्रोजेक्ट बी को सिलेक्ट करोगे, और अगर आप आईआरआर के हिसाब से डिसीजन लोगे तो प्रोजेक्ट ए को सिलेक्ट करोगे। आईआरआर में प्रोजेक्ट ए जीत रहा है लेकिन एनपीवी में प्रोजेक्ट बी जीत रहा है, तो इसी को बोलते हैं कॉन्फ्लिक्ट। बोलिए मेरी बातें आप समझे मैंने क्या कहा? इसी को बोलते हैं कॉन्फ्लिक्ट। कॉन्फ्लिक्ट का मतलब समझते हैं आप क्या होता है आ, कि नहीं? बोलो मेरी बात। कॉन्फ्लिक्ट का मतलब होता है कि जितने पे लड़ाई है, इसी की वजह से लड़ाई है, तो कलेश है। कलेश बेसिकली कॉन्फ्लिक्ट का मतलब है कलेश, कि एक की एन एनपीवी के अकॉर्डिंग प्रोजेक्ट बी जीत रहा है, आईआरआर के अकॉर्डिंग प्रोजेक्ट ए जीत रहा है। ऐसे में हमेशा आप उस प्रोजेक्ट को सिलेक्ट करोगे जिसकी एनपीवी ज़्यादा है, तो आप आईआरआर ज़्यादा वाले को इग्नोर करके एनपीवी ज़्यादा वाले को एक्सेप्ट करोगे। क्यों? क्योंकि आईआरआर में ना कुछ गलतियां हैं। आईआरआर का जो मेथड होता है उसमें कुछ एरर्स होते हैं। आईआरआर जैसे एज्यूम करता है कि री इन्वेस्टेड कैश भी आईआरआर रेट पे ही आएगा। ये मैंने थ्योरी में पढ़ाया था कि री इन्वेस्टेड कैश भी आईआरआर के रेट पे ही आएगा, ठीक है। तो वो सब ये मैंने रीजंस लिखवाए हैं, अब ये पढ़ने की जरूरत नहीं है, घर पे अपने आप पढ़ लेना। बट I hope आपको रीजनिंग पता है कि difference of cash flow timing हो सकता है, टाइमिंग अलग हो सकती है, फ्लो अलग हो सकता है ना, इस वजह से।
इसलिए हमेशा उसे जिताओ जिसमें कौन ज़्यादा है, उसे जिताओ जिसकी एनपीवी ज़्यादा है, जिस प्रोजेक्ट की एनपीवी ज़्यादा है। फिर जैसे टाइप ऑफ क्वेश्चन है, अब देखो बड़े सारे तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं। एक होते हैं सिर्फ आउटफ्लो वाले क्वेश्चन, जिनमें सिर्फ आउटफ्लो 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 होता है, इनफ्लो होता ही नहीं। एक होते हैं आउटफ्लो और इनफ्लो दोनों वाले क्वेश्चन। ज़्यादातर क्वेश्चन आउटफ्लो और इनफ्लो दोनों के साथ होते हैं। ज़्यादातर क्वेश्चन वो होते हैं जिसमें आउटफ्लो और इनफ्लो दोनों होती है, है ना। हमें यही प्रोजेक्ट पसंद होते हैं, ये इसके बड़े सारे। इसमें भी फिर इक्वल लाइफ और अनईक्वल लाइफ, कभी-कभी ऐसा होगा दो प्रोजेक्ट हैं, दोनों की लाइफ पाँच साल है, तो वो आसानी से कंपेयर हो सकते हैं, ठीक है जी। लेकिन अगर अनईक्वल लाइफ है, अनईक्वल लाइफ का मतलब दो प्रोजेक्ट हैं और उन दोनों की लाइफ इक्वल नहीं है, दो प्रोजेक्ट है और उनकी लाइफ इक्वल नहीं है। लाइफ इक्वल ना होने का मतलब ये होता है कि एक प्रोजेक्ट आठ साल चलेगा, एक प्रोजेक्ट पाँच साल चलेगा। अब उन्हें कंपेयर नहीं कर सकते बेटा, ऑब्वियसली बात है, फाइव ईयर वाला प्रोजेक्ट और एट ईयर वाला प्रोजेक्ट कंपेरेबल नहीं है। तो हम क्या करेंगे, हम उन दोनों के आंसर को, जो भी उनका एनपीवी आएगा, जैसे मानो एक प्रोजेक्ट है पाँच साल का, एक प्रोजेक्ट है आठ साल का, तो जो इसकी एनपीवी आएगी और जो इसकी एनपीवी आएगी, सोचो इसकी एनपीवी एक्स है और इसकी एनपीवी वाई है, क्या ये दोनों कंपेरेबल हैं? The answer is no, they are not comparable. क्यों? क्योंकि ये पाँच साल की कमाई है, ये आठ साल की कमाई है, इनमें कंपैरिजन कैसे करोगे? नहीं कर सकते। इसीलिए आप इन्हें cumulative PV factor of life से डिवाइड कर दोगे, cumulative PV factor of life से डिवाइड कर दोगे। लाइफ मतलब जितने साल का वो प्रोजेक्ट है, मानो पाँच साल का प्रोजेक्ट है तो पाँच साल के पीवी फैक्टर से डिवाइड कर दो, और ये आठ साल का प्रोजेक्ट है तो इसे मान लो आठ साल के पीवी फैक्टर से डिवाइड कर दो। अब जो डिवाइड करके आंसर आएगा उसे बोलते हैं equivalent annual NPV, equivalent annual NPV, यानी इक्विवेलेंट आ गया। इक्विवेलेंट मतलब आपने उस आंसर को एनुअल में कन्वर्ट कर दिया। आपने क्या किया, आपने उस आंसर को एनुअल में कन्वर्ट कर दिया। बोलिए मेरी बातें आपको समझ आ गई, मैंने क्या कहा? आपने क्या किया, आपके पास जैसे ये पाँच साल का आंसर, ये आंसर आया था, ये भी आंसर आया था, ये पाँच साल के लिए आंसर आया, ये आठ साल के लिए आंसर आया है ना। तो अब आप इन दोनों को कंपेयर नहीं कर सकते थे, तो आपने इसे डिवाइड बाय फाइव ईयर का पीवी फैक्टर कर दिया, इसे डिवाइड बाय एट ईयर का पीवी फैक्टर कर दिया। अब जो आंसर आया इन दोनों आंसर को कंपेयर करोगे और फिर डिसीजन लोगे। अब इन दोनों को कंपेयर करोगे और डिसीजन लोगे। कितने बच्चों को समझ आ गई बातचीत? जल्दी से मुझे बता दीजिए कि आप इनको इन दोनों का कंपैरिजन समझ आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ। इसे ये करेंगे अनईक्वल लाइफ वाले क्वेश्चंस में, यही बात इधर लिखी है मैंने, ठीक है जी। अब अगर ओनली आउटफ्लो वाला क्वेश्चन है, ओनली आउटफ्लो, तो ध्यान रखना उसमें पीवीसीआई नहीं निकलती, उसमें इनफ्लो है ही नहीं, तो उसमें खाली पीवीसीओ निकलता है, उसमें खाली पीवीसीओ या इक्विवेलेंट एनुअल पीवीसीओ निकलता है। देखो आउटफ्लो इनफ्लो वाले क्वेश्चन में एनपीवी निकलती है, जिसकी हायर एनपीवी होगी वो सिलेक्ट होगा, जिसकी हायर है, जिसमें कमाई ज़्यादा आ रही है, नेट कमाई जिसमें ज़्यादा आ रही है उसे सिलेक्ट करो। लेकिन अगर सिर्फ आउटफ्लो वाला क्वेश्चन है तो जिसके आउटफ्लो कम है उसे सिलेक्ट करो। मैं रिपीट करता हूं, जब आउटफ्लो वाला क्वेश्चन है तो जिसके आउटफ्लो कम है उसे सिलेक्ट करना है, जिसमें हमारा पैसा कम खर्च हुआ है, जिस प्रोजेक्ट में हमारा पैसा कम खर्च हुआ है उसे सिलेक्ट करो।
इक्विवेलेंट एनुअल जिसमें उसे उस ऑप्शन को चुनो जिसकी लोअर पीवीसीओ है या लोअर इक्विवेलेंट एनुअल पीवीसीओ है, जिसकी लोअर पीवीसीओ है या फिर लोअर इक्विवेलेंट एनुअल पीवीसीओ है। बोलिए मेरी बातें आप समझ गए मैंने क्या कहा, हाँ या ना, जल्दी बोलो। ठीक है जी, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अ, कई बच्चों को ये नहीं आता कि format for only outflow question. अगर आपका एक ऐसा क्वेश्चन है जो ओनली आउटफ्लो वाला है, ओनली आउटफ्लो का मतलब क्या होता है सर? बेटा देखो, ओनली आउटफ्लो का मतलब है कि उस क्वेश्चन में सिर्फ आउटफ्लो आउटफ्लो है, तो उसका फॉर्मेट क्या होना चाहिए? उसका फॉर्मेट ये होता है, आपने इनिशियली कितना पैसा लगाया परचेज करने में प्लांट वगैरह को, जीरो पीरियड पे पी फैक्टर वन था, आपने दस लाख का प्लांट खरीदा, वो दिखा दो। फिर आपको कैश एक्सपेंसेस कितने करने हैं, आप कितना खर्चा कर रहे हो, जैसे उस आपने एक प्लांट लगाया, ध्यान रखना ये, ये बहुत कम बच्चों को ये फॉर्मेट आता है और इसका क्वेश्चन आजकल एग्जाम में आ रहा है, ध्यान रखना। तो इसमें और इसमें गलतियां होती हैं कई बच्चों से, ध्यान देना। अगर इसमें टैक्स रेट नहीं दिया तो ये बड़ा आसान है, लेकिन इसमें टैक्स रेट दिया होगा और पंगा क्रिएट करेगा। वो चाहता है कि आप हायर लेवल के ब्रेन के क्वेश्चन करो, बच्चों वाले, दूध पीते बच्चों वाले क्वेश्चन ना करो, थोड़े बड़े हो जाओ। तो देखो बड़े बच्चों की बात सुनो, मैंने आपको ये कहा कि आप इनिशियल इन्वेस्टमेंट देखें, पहले आप क्या देखें, इनिशियल इन्वेस्टमेंट। इनिशियल इन्वेस्टमेंट आपने जीरो पीरियड पे जब पी फैक्टर वन होता है, जब जीरो पीरियड पे जब पी फैक्टर वन होता है, आपने दस लाख रुपए प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट किए, आपने क्या इन्वेस्ट किए, दस लाख रुपए प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट किए। बोलिए मेरी बातें समझे आप, मैंने क्या कहा? बहुत बढ़िया। अब इसमें कैश एक्सपेंसेस देखो आप, तो आपने कितना कैश का खर्चा किया है, आप ये देखोगे कि आपने दो लाख रुपए इन्वेस्ट किए, आपने क्या इन्वेस्ट किया, दो लाख रुपए, और आपका सोच कैश का खर्चा है, हर महीने दो, हर साल दो लाख रुपए का खर्चा है। पर क्या आप जब खर्चा करोगे टैक्स बेनिफिट नहीं लोगे? लोगे। जब भी आप खर्चा करोगे आप उस पर टैक्स बचाओगे, हर कोई अपना टैक्स बचाता है। तो आप दो लाख रुपए को नेट ऑफ टैक्स करोगे, यानी वन फोर्टी को ही खर्चे में दिखाओगे एक से पाँच साल तक, क्योंकि सोचो कि आप पाँच साल तक खर्चा कर रहे हो, यानी आप फर्स्ट ईयर से फिफ्थ ईयर तक खर्चा कर रहे हो, फर्स्ट ईयर से फिफ्थ ईयर तक, तो आप फर्स्ट ईयर से फिफ्थ ईयर तक थ्री पॉइंट वन सेवन नाइन कर दिया, ये हमने पाँच साल का पी फैक्टर मिला के लिख दिया किसी भी रेट पे, मतलब मैं तो ये ऐसी फेक फिगर्स लिख रहा हूँ, ठीक है ना। तो आपने उसे एक लाख चालीस हज़ार से इंटू किया, यानी अमाउंट नेट ऑफ टैक्स करना है। क्या कहा मैंने इस क्वेश्चन में, अमाउंट्स को नेट ऑफ टैक्स क्यों करना है? क्योंकि जब भी आप खर्चा करोगे उस खर्चे पे आपका टैक्स बचेगा। रिपीट करो, उस खर्चे पे आपका टैक्स बचेगा। तो आपने अपने खर्चे पे नेट ऑफ टैक्स करके ही आउटर कॉलम में दिखाना है और खर्चे में ऐड करना है। और क्योंकि ये खाली आउटफ्लो वाला क्वेश्चन है, अब इसमें इनफ्लो तो है नहीं, तो आपको उसमें डेप्रीसिएशन पे टैक्स सेविंग भी तो लेनी पड़ेगी। तो आप डेप्रीसिएशन को टैक्स रेट से इंटू करो। आप क्या करो, डेप्रीसिएशन को टैक्स रेट से इंटू करो। जब आप डेप्रीसिएशन को टैक्स रेट से इंटू करोगे तो जो आपकी टैक्स सेविंग आएगी वो यहाँ माइनस होगी, वो यहाँ पे माइनस होगी, इस फॉर्मेट में वो चीज़ माइनस होगी। बताओ क्यों? क्योंकि टैक्स सेविंग एक तरह का इनफ्लो है। रिपीट करो मैंने क्या कहा, क्योंकि टैक्स सेविंग एक तरह का इनफ्लो है। टैक्स सेविंग का मतलब है हमने प्रोजेक्ट में पैसा लगाया, उसकी वजह से हमारी बचत हो रही है, उसकी वजह से हमारी बचत हो रही है। बोलिए मेरी बातें आपको क्लियर हो गई, मैंने क्या कहा?
बोलिए हाँ या ना? टैक्स सेविंग हमारी बचत हो रही है, तो इसे इसे इससे इंटू कर दो, आंसर माइनस कर दो इसका, तो ये नेट हमारा पीवीसीओ आ जाएगा। इसको देख के डिसीजन लेंगे, इस पीवीसीओ को देख के। ये फॉर्मेट बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से इसे प्रिपेयर करना, तभी आप इसे रिटेन कर पाओगे। बोलिए मेरी बातें यहाँ तक की क्लियर हो गई आपको? सभी बच्चों को बातें क्लियर हो गई? पक्की बात है? फॉर्मेट कॉपी करना है कर लो। कुछ बच्चे कह रहे हैं कि हमें ये फॉर्मेट कॉपी करना है, ये लो कर लो जल्दी से, जल्दी से कॉपी कर लो एक मिनट के अंदर अंदर, ठीक है ना? I am giving you one minute. अरे लिखा कि नहीं लिखा, जल्दी बोलो। लिख लिया? अच्छा, बच्चे कह रहे हैं पॉज कर करके लिख लेंगे। बहुत बढ़िया, ठीक है जी। चलिए आगे देखते हैं। लिख लिया ना आप लोगों ने? देखिए concept of depreciation and tax saving. अब डेप्रिसिएशन पे टैक्स सेविंग कैसे होती है तो मैं पहले ही बता चुका हूँ, डेप्रिसिएशन माइनस करते हैं ताकि हम टैक्स कम करें, फिर हम डेप्रिसिएशन को एड बैक कर देते हैं। तो टाइप्स ऑफ डेप्रिसिएशन एक होती है स्ट्रेट लाइन डेप्रिसिएशन, ये सबसे आसान डेप्रिसिएशन होती है। इसमें क्या करते हैं, कॉस्ट में से सेल्वेज वैल्यू को माइनस करके divide by number of years कर देते हैं, ठीक है जी। इससे हमें पता लग जाता है कि हमारी डेप्रिसिएशन किस अमाउंट पे जाएगी, इससे पता लग जाता है हमारी डेप्रिसिएशन किस अमाउंट पे जाएगी, कितनी होएगी, है ना।
बोलिए मेरी बातें समझे आप, मैंने क्या कहा? This is called depreciation. W D V में क्या होता है, आप हर साल की डेप्रिसिएशन कम होती रहती है। जैसे 10 लाख के एसेट पे पहले 2 लाख की डेप्रिसिएशन, मान लो 20% डेप्रिसिएशन है, फिर 160 की जाएगी, फिर 128, तो डेप्रिसिएशन कम होती जाती है। अब जब लास्ट ईयर होता है ना, ध्यान से समझना मैं क्या बोल रहा हूँ, इस बात को ध्यान से समझना। जब लास्ट ईयर होता है तो हम यूजुअली क्या करते हैं, 20% का रेट नहीं लगाते, फिर जितनी भी बैलेंस बच रहा होता है वो पूरे को डेप्रिशिएट कर देते हैं। जो भी बैलेंस बच रहा होता है उस पूरे को डेप्रिशिएट कर देते हैं। समझ गए आप मेरी बात? डब्ल्यू डी वी मेथड में लास्ट ईयर में पूरे बैलेंस को डेप्रिशिएट कर देते हैं। अच्छा, इधर एक और बात है, अगर मान लो लास्ट ईयर में एसेट बिक रहा हो, अगर एसेट बिक भी रहा है, मानो कि यही इसी क्वेश्चन में सोचो, इधर देखो, हमने शुरू में 10 लाख का एसेट खरीदा, पहले 2 लाख डेप्रिशिएट किया, फिर 160 को डेप्रिशिएट किया, फिर 128 को डेप्रिशिएट किया, फिर ऐसे करते करते 3 साल हो गए। अब 3 साल बाद ये बैलेंस था। चौथे साल के अंत में, मतलब फोर्थ ईयर के एंड में, हमने एसेट बेच दिया 2 लाख का। अब अगर मैंने 2 लाख का एसेट बेच दिया तो मुझे सेल्वेज वैल्यू 2 लाख चाहिए, तो इसका मतलब लास्ट ईयर की डेप्रीसिएशन हुई होगी 3,12,000। अब लास्ट ईयर की डेप्रीसिएशन बैलेंसिंग फिगर से आएगी 3,12,000। क्या आपको मेरी बातें समझ आई मैंने क्या कहा? यानी जब हम डब्ल्यू डी वी मेथड लगाते हैं तो लास्ट ईयर में पूरे बचे हुए बैलेंस को डेप्रीशिएट कर देते हैं। रिपीट करो, पूरे बचे हुए बैलेंस को डेप्रीशिएट, और उसके बारे में नोट लिख के आना। इसके बारे में हमेशा एग्जाम में नोट लिख के आना कि हमने ये किया है, ठीक है जी। तो हम यहाँ पे, वरना हम पूरे बैलेंस को डेप्रीशिएट कर देते हैं। और जब भी ये काम करो नीचे नोट लिख कर आओ। अब ICAI का भैया हो चुका है, दिमाग घूम गया उनका, वो कभी पूरा डेप्रीशिएट करते हैं कभी नहीं करते हैं, तो दोनों तरीके से आंसर दिखा रखे हैं। समझते हैं आप मेरी बात? लेकिन मेरी एडवाइस है आप उसे पूरा बचा हुआ डेप्रीशिएट करो, बैलेंस को जीरो बनाओ या फिर स्क्रैप वैल्यू जितना बनाओ जितने पे वो बिक जाएगा। जैसे अगर मानो 2 लाख का एसेट बिकना है तो लास्ट की डब्ल्यू डी वी आपकी 2 लाख होनी चाहिए। क्यों? जैसे अगर आप इसे 3,12,000 दिखा दोगे ताकि 2 लाख का डब्ल्यू डी वी होगा, सेल भी 2 लाख की होगी ताकि कैपिटल गेन ना निकले, ताकि क्या ना हो, कैपिटल गेन ना निकले, कैपिटल गेन जीरो निकले ताकि। ठीक है जी, बोलिए मेरी बातें आप समझ गए मैंने क्या कहा? मैंने आपको ना साफ साफ हिंदी में एक बात आई कि ICAI कभी कुछ कर देता है कभी कुछ कर देता है। समृद्धि, I hope आपको हिंदी समझ आती है, है ना? हिंदी, हिंदी समझनी पड़ेगी। किसी में पूरा डेप्रिसिएशन लेता है, किसी में नहीं लेता है, उनकी मर्जी है। बोलिए बात क्लियर है? बहुत बढ़िया। कभी कभी ऐसा भी होता है कि पूरी डेप्रीसिएशन एक ही बारी में आएगी, इसके भी हमने क्वेश्चन पढ़े हुए हैं। किसी किसी क्वेश्चन में कहता है कि पूरी डेप्रिसिएशन एक ही बार, 100% डेप्रिसिएशन फर्स्ट ईयर में एंड में, फर्स्ट ईयर के एंड में, तो हम तब उस केस में ऐसे हर ईयर में से सी एफ ए टी में माइनस नहीं करते, फिर पूरी डेप्रीसिएशन के अमाउंट को इनटू टैक्स रेट कर देते हैं और जो आंसर आता है उसे, क्योंकि अब देखो डेप्रीसिएशन पे टैक्स सेविंग निकाल ली तो जो टैक्स सेविंग आई वो एक इनफ्लो है, उसे वन पीरियड पे इनफ्लो की तरह दिखा देते हैं, इनफ्लो में दिखा देते हैं फर्स्ट ईयर में, फर्स्ट ईयर के एंड पे इनफ्लो में दिखा देते हैं उसे।
ठीक है जी, उसे फर्स्ट ईयर के एंड में इनफ्लो में दिखा देते हैं, इनफ्लो में दिखा देते हैं, क्योंकि वो पैसा हमारी टैक्स सेविंग है, क्योंकि उसे माइनस करके तो दिखा नहीं सकते, माइनस करोगे तो बिजनेस ही लॉस में चला जाएगा। पूरी डेप्रीसिएशन का टैक्स बेनिफिट फर्स्ट ईयर में उठाने के लिए डेप्रीसिएशन को लो, उसे इंटू टैक्स रेट करो, अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करके जो टैक्स सेविंग ऑन डेप्रीसिएशन आएगी वो फर्स्ट ईयर में इनफ्लो हो जाएगा, वो फर्स्ट ईयर में इनफ्लो हो जाएगा। बोलिए मेरी बातें आपको क्लियर हो गई, मैंने क्या कहा, हाँ या ना? इसके ऊपर भी बेस्ड हमने क्लास में तो क्वेश्चन कर रखा है, मैं डेफिनेटली कोशिश करूँगा कि आप लोग को रिवीजन में भी कराऊँ एक आधा क्वेश्चन ऐसा, ठीक है ना बेटा। मैंने ना अभी बहुत सारे कॉन्सेप्ट पढ़ा दिए, वैसे इस चैप्टर में भी बहुत सारे और कॉन्सेप्ट हैं, जैसे कैपिटल गेन का कंसेप्ट, फिर इसके बाद independent proposal, mutually exclusive proposals का कंसेप्ट, ये भी डिस्कस कर लेता हूँ एक बारी आपसे, ठीक है ना। जैसे अब एक कॉन्सेप्ट और है छोटा सा, इंडिपेंडेंट प्रपोजल और म्यूचुअली एक्सक्लूसिव प्रपोजल। देखो इंडिपेंडेंट प्रपोजल का मतलब होता है कि अगर आप ए एक्सेप्ट कर रहे हो तो बी को भी एक्सेप्ट कर सकते हो, फ़र्क नहीं पड़ रहा, एक के सिलेक्शन से दूसरे के सिलेक्शन पे फ़र्क नहीं पड़ रहा। मतलब अगर मैं शाही पनीर खा रहा हूँ तो मैं सेम वक्त पे उसी प्लेट में दाल भी खा सकता हूँ, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो ये इंडिपेंडेंट प्रपोजल है, यानी अगर मैं प्रोजेक्ट ए सेलेक्ट कर रहा हूँ तो मैं साथ ही साथ बी को भी सिलेक्ट कर सकता हूँ, कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। तो जब मैं ए के साथ साथ बी को भी सिलेक्ट कर सकता हूँ तो इसे बोलते हैं इंडिपेंडेंट प्रपोजल। कौन से प्रपोजल? इंडिपेंडेंट। पर जब म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है, ठीक है जी, अब मानो कि कृष्णा की शादी होनी है तो उनकी शादी या तो मिस ए से होगी या मिस बी से होगी, तो दोनों से तो हो नहीं सकती। जब किसी एक से होएगी तो ये म्यूचुअली एक्सक्लूसिव प्रपोजल है, यानी अगर आप एक प्रोजेक्ट को इन्वेस्टमेंट करते हो तो दूसरे प्रोजेक्ट में नहीं कर सकते, इसे बोलते हैं आप म्यूचुअली एक्सक्लूसिव प्रपोजल्स। तो देखो दो तरीके के प्रपोजल होते हैं, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव मतलब आप अब ऐसे क्वेश्चन होंगे जैसे प्रोजेक्ट ए प्रोजेक्ट बी, मानो आपको कार खरीदनी है, आपके सामने दो कार्स के ऑर्डर आ, आप देख रहे हो कि या तो आप टाटा की कार खरीदोगे या महिंद्रा की कार खरीदोगे। सोचो दो ब्रांड्स हैं आपकी कंट्री में, है ना, जो आपको अच्छे लगते हैं, मतलब कि आपको टाटा अच्छा लगता है, टाटा ब्रांड, या फिर आपको महिंद्रा ब्रांड अच्छा लगता है, तो आप इन दोनों में से किसी एक की गाड़ी लोगे, तो ये म्यूचुअली एक्सक्लूसिव प्रपोजल है, है ना। तो एक्सक्लूसिव का मतलब है कि अगर ए को सिलेक्ट करोगे बी को नहीं करोगे, बी को सिलेक्ट करोगे ए को नहीं करोगे, ठीक है जी। वैसे ही इंडिपेंडेंट का मतलब होता है कि आप इकट्ठे एक से ज़्यादा प्रपोजल्स को भी एक्सेप्ट कर सकते हो, इकट्ठे एक से ज़्यादा प्रपोजल को भी एक्सेप्ट कर सकते हो। बोलिए मेरी बातें आपको समझ आई, मैंने क्या कहा, हाँ या ना? देखिए मैं ना इस रिविजनरी सेशन में सारे नहीं कराऊंगा, जैसे अब इसमें मैंने तो मैं बहुत सारे क्लास के अंदर बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट लिखवाता हूँ, जैसे टैक्स ट्रीटमेंट का कंसेप्ट, सब्सिडी का कंसेप्ट, पेमेंट ऑफ एडवांस का कंसेप्ट, ब्लॉक ऑफ एसेट का concept, pay back reciprocal, M I R R, capital rationing की टेक्निक्स, रिप्लेस नाउ और लेटर का कंसेप्ट, ये सारे के सारे कंसेप्ट आपको पढ़ाए जाते हैं, है ना।
मैं अभी एक काम करता हूँ, आज ना बेटा देखो कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा हो गए, थोड़े से कल पढ़ाऊँगा, सारे नहीं पढ़ाऊँगा, थोड़े से कल पढ़ाऊँगा और फिर क्वेश्चन कराऊँगा। मैं ना बहुत ज़्यादा इकट्ठा बर्डन नहीं दे सकता आपको, है ना, आज की क्लास में। समझ गए आप यहाँ तक? I hope यहाँ तक के कंसेप्ट अभी आपको समझ आ गए हैं। पहले आप इन्हें एक बार रिव्यू करो, फिर आगे देखते हैं। बेटा मैं ना एक ही क्लास में बहुत ज़्यादा बर्डन तो डाल नहीं सकता आप पे कि मैं सारे कंसेप्ट एक दिन कराऊँ। मैंने कहा ही था दो तीन क्लासेस लगाऊंगा। मैं इन्वेस्टमेंट डिसीजन अच्छे से पढ़ाना चाहता हूँ। कल दोबारा आना इसी वक्त, ठीक है, शाम को मिलेंगे। क्या छः बजे रख लूँ मैं अपना सेशन? जल्दी से येस या नो में जवाब दे दो, येस या नो। अच्छा नो बोलो, जिन बच्चों को नहीं चाहिए छः बजे वो बता दो। कल बेटा बचे हुए कंसेप्ट और फिर क्वेश्चन, बचे हुए कंसेप्ट और फिर क्वेश्चन कल कराऊंगा, ठीक है। तब तक मुझे आपसे एक गिफ्ट चाहिए, क्या आप मुझे एक गिफ्ट देने को तैयार हैं? बेटा ये जो सेशंस है ना, इनमें मैं कुछ कमाता नहीं हूँ, है ना, लेकिन आपकी जिम्मेदारी है कि आप, अच्छा आपकी ऑडिट की क्लास है तो चलो कोई नहीं, आप एक काम करना फिर इसी वक्त आना, फिर साढ़े सात बजे आना, लेकिन अब ये सेशन अपने सभी दोस्तों को दे के आना। तब तक कल तक आप सबको ये सेशन अपने सभी ग्रुप्स में अपने स्टेटस में लगा देना है, फैला देना है इस सेशन के बारे में, ताकि सबको पता चले कि मैंने अब इंपॉर्टेंट रिवीजन स्टार्ट कर दिए, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे कल से आ सकें, ठीक है। और कल कोई छुट्टी नहीं लेगा, साढ़े सात बजे कल हम एफएम की क्लास रखेंगे, ठीक है। कॉस्टिंग छः बजे करा दूंगा फिर मैं, ठीक है ना। बेटा नोट्स ये वाले मैं नहीं दूंगा, ये आपको पॉज कर करके लिखने पड़ेंगे, ये मैं नोट्स नहीं दे पाऊँगा, है ना। मैं हेल्प करूँगा बट वैसे नोट्स सबके अपने अपने बने हुए होंगे, तो इस वक्त नोट्स अपने चेंज मत करो, जहाँ से भी आप पढ़े हो। अगर आप मुझसे पढ़े हो तो आपके पास सारे नोट्स ही होंगे, और अगर आप नहीं पढ़े हो, स्वयं पढ़ रहे हो, तो फिर आपके पास जो पुराने नोट्स हैं आप उन्हीं को पढ़ो, एंड में आके ना नोट्स चेंज मत करो, ठीक है। चलो कल मिलूंगा, कल आगे की बात करूंगा, तब तक ये सबके साथ शेयर करके आना। देखते हैं कितने बच्चे शेयर करते हैं अलग अलग जगह पे। अपने लिंक्डइन के पोस्ट में भी इसके बारे में लिख सकते हो, लिंक दे सकते हो। साथ ही साथ आप इस वीडियो के बारे में अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हो ग्रुप्स में, और मुझे अपने स्टेटस की फ़ोटो भी शेयर कर सकते हो व्हाट्सएप पे। करोगे? चलो देखते हैं कौन कौन करेगा। इसे लोगों से शेयर करके उसकी फ़ोटो आप मुझे भेज सकते हैं, ठीक है। बाय बाय, टेक करो, एंजॉय करो अपने आप को। हाँ, एडजस्टेड डिस्काउंट रेट का कंसेप्ट करा दूंगा, गणेश कल याद दिला देना, कल करा दूंगा, ठीक है। एडजस्टेड एनपीवी भी करा दूंगा। बाय बाय, ठीक है, एंजॉय, कल मिलेंगे।